महासेना, कैसे हैं आप लोग? मैं हर्ष त्यागी बाहुबली PhysicsWallah प्लेटफॉर्म पर आप लोगों का फिर से स्वागत करता हूं। और आज हम स्टार्ट करेंगे Raftaar सीरीज का फिजिकल Chemistry में मोल कॉन्सेप्ट का लेक्चर नंबर टू। तो चलिए देखते हैं बेटा जी आज के धारावाहिक में हम क्या पढ़ने वाले हैं। आज हम पढ़ेंगे एक ऐसा कॉन्सेप्ट जिसका नाम होगा मोल कॉन्सेप्ट। और साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, आधे बच्चे कहते हैं बहुत इजी है, आधे बच्चे कहते हैं सर बहुत कंफ्यूजन होता है हमें इस वाले टॉपिक में, तो प्लीज डिटेल में कराना। मैंने कहा ठीक है, तो हम बिल्कुल बेसिक लेवल से स्टार्ट करेंगे, फिर अच्छे लेवल पे जाएंगे, फिर आपको पीवाईक्यू कराएंगे और फिर आपको कॉन्फिडेंट दिलाएंगे कि नालायक हो, अब तुम नालायक नहीं है, तुम प्रो लेवल की मेरी सेना बन चुकी हो और जिसका नाम होगा महासेना। ठीक है भाई, तो चलिए बिना किसी देरी के शुरुआत करते हैं मोल कॉन्सेप्ट की, कि ये मोल कॉन्सेप्ट का मतलब क्या है, क्या है ये मोल। तो प्लीज समझिएगा, मोल Chemistry में कुछ और नहीं है, सिर्फ किसी भी सब्सटेंस की अमाउंट को डिफाइन करने का एक तरीका है, एक अमाउंट होती है बस ये। फिर आपके माइंड में आएगा सर इसको Chemistry में ही क्यों पढ़ते हैं हम, क्या है ये मोल? तो जरा देखो ऐसा क्यों पढ़ने में आया। जब कभी भी Chemistry में कोई भी केमिकल रिएक्शन होती है, जब दो रिएक्टेंट आपस में रिएक्शन करते हैं या उनकी वजह से कोई प्रोडक्ट बनता है, तो रिएक्शन कभी क्या होती है, मोलर प्रोपोर्शन में चलती है। समझ में आई क्या बोला मैंने? मोलों में चलती है कि इसका एक मोल इसके दो मोल रिएक्शन करे, इसका एक मोल इसका एक मोल रिएक्शन करेगा, तो हमेशा इस टाइप से चलती है। इसीलिए मोल को पढ़ना बहुत जरूरी है। और मोल कुछ और नहीं है, क्या बोला मैंने, किसी भी सब्सटेंस के अमाउंट होती है। जैसे सर कैसे, थोड़ा एग्जांपल दीजिए। जैसे आपको मैं कॉमन अमाउंट वाली एक बताता हूं, एक और यूनिट है जिसका नाम है डोजन, जिसको हम कहते हैं दर्जन। मान लो कि आप लोगों को कभी भूख लगी और आप किसी मार्केट से जा रहे हो और आपने देखा कि भाई इधर तो केले की एक रेडी लगी हुई है, तो भाई पूछ लेते हैं अंकल से, uncle please give me one dozen, uh, bananas. तो अंकल पहले सोचेंगे what are you saying, please in Hindi. तो अरे एक दर्जन आप केले दे दीजिए हमें। मैंने कहा हाँ। अब उसको समझ में आ गया, वो आपको एक दर्जन केले दे देगा। और जैसे ही आप एक दर्जन केले लोगे तुरंत मेरा क्वेश्चन आएगा तुम्हारे पास, वो इधर आ, बता एक दर्जन में कितने केले मिले। अगर उसने बता दिया सर बारह, सर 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 बारह केले मिले, तो ठीक है मैं इसको छोड़ दूंगा। मैंने दूसरे को बुलाया, ओए अमीर से, ओए मोटे से इधर आ, मोट मतलब जो भी है मतलब है ना, इधर आओ इधर, तुम्हारे पास बहुत पैसा है, कितने दर्जन केले खरीदे तुमने? वो कहता सर मैंने पांच केले, पांच दर्जन केले खरीदे, ऐसे पकड़ रखा था मैंने उसको। फिर कहता अच्छा एक बात बता, अगर तुमने पांच दर्जन केले खरीदे हैं तो बता एक दर्जन में कितने केले हुए? सर ट्वेल्व।
दो दर्जन में, सर 24, थ्री दर्जन में, सर 36, फोर दर्जन में। वो कहेगा सर इतना भी खराब मैथ्स नहीं है मेरा, मेरे को मैथ्स थोड़ा बहुत आता है। अब जरा देखो प्लीज, दर्जन क्या थे? दर्जन भी कहीं ना कहीं केलों की अमाउंट को ही डिफाइन कर रहे थे, बता रहे थे। और जो हमने बोला कि 10 केले, 12 केले, 24 केले, 36 केले, 48 केले, वो भी क्या थे? वो भी केलों की अमाउंट को ही डिफाइन कर रहे थे। तो सेम टू सेम मोल भी है Chemistry के अंदर, जो किसी सब्सटेंस की अमाउंट को डिफाइन करेगा। और इसकी डेफिनेशन जो होगी जरा देखिए प्लीज क्या है। मोल बहुत ही सिंपल है, मोल। इधर देखिए, इधर देखिए भाई, mole is defined as the fixed amount of, as the fixed amount of substance. ठीक है भाई, कोई भी मैटर हो सकता है ये। अब जरा देखो, मेरा आप लोगों से एक कहानी, मतलब एक बात बताऊंगा मैं आपको। अगर कोई सब्सटेंस Chemistry के अंदर एलिमेंटल है, यानी एटॉमिक फॉर्म में है, तब आप उसके मोल निकालोगे कैसे? कि गिवन मास अपॉन में ग्राम एटॉमिक मास। क्या बोलेंगे ए को? अरे ग्राम एटॉमिक मास का मतलब होता है कि वही एटॉमिक मास पर ग्राम पर मोल यूनिट होती है इसकी, है ना भाई। जैसे कार्बन का 12, ऑक्सीजन का 16, सल्फर का 32, ऐसे बोल रहा हूं मैं। अब दूसरा होता है हमारे पास क्या भाई, ऑफ एलिमेंट। जो भी आपके पास एलिमेंट होगा ये बात भी तो जाननी पड़ेगी ना भाई। दूसरा देखिए भाई, मोल हमारे पास सेम फॉर्मूला होगा, गिवन मास अपॉन में मोलर मास, ये भी ग्राम मोलर मोलिकुलर मास कह लीजिए इसको, है ना भाई, या फिर आप इसको मोलर मास कहेंगे सब्सटेंस का। ठीक है भाई, तो ये हमारे पास होगा एमएम जो हुआ हमारे पास वो हो गया molar mass, molar mass of a molecule, कोई भी मॉलिक्यूल होगा उसका। चलिए, तो ये हमने देखो दोनों फॉर्मूले से क्या किया, चाहे तो हमारे पास कोई एलिमेंट हो, उसको अगर हमें मोल में कन्वर्ट करना हो तो उसके वेट को क्या कर देंगे, एटॉमिक मास से डिवाइड कर देंगे ग्राम एटॉमिक मास से। और यदि हमारे पास कोई कंपाउंड हुआ तो उसी के वेट को हम क्या करेंगे, उसके मोलर मास से डिवाइड कर देंगे, मोल आ जाएंगे। तो ये तो आपने क्या करा कि मास को कन्वर्ट कर दिया है मोल में। अगर मान लो कोई भी सब्सटेंस है आपके पास, उसमें आपको नंबर ऑफ पार्टिकल पता हो, जैसे 12 36 केले पता थे, फिर हमने दर्जन में कन्वर्ट करे थे। सेम टू सेम हम क्या करेंगे, जरा देखो, सेम टू सेम हम क्या करेंगे भाई, अगर मेरे पास किसी भी सब्सटेंस के नंबर ऑफ पार्टिकल दिए हों तो मुझे क्या करना है, जरा देखो कि भाई मुझे रिलेशन निकालना है नंबर ऑफ पार्टिकल में और मोल में। तो मैं आपको छोटी सी बात बताता हूं मोल बराबर होगा नंबर ऑफ पार्टिकल, चाहे वो एलिमेंटल स्टेट हो चाहे वो आपके पास मॉलिक्यूल की फॉर्म में हो, ठीक है भाई। नम एन जो है वो क्या है, उस सब्सटेंस के नंबर ऑफ पार्टिकल होंगे, और आप डिवाइड करोगे एनए से। अब ये कोई नाना करते वाला नहीं है, एनए का मतलब होता है एवोगैड्रो कांस्टेंट, तो प्लीज समझिएगा। यहां पर मैं आपको बता दूं कि एन क्या होगा, नंबर ऑफ पार्टिकल्स। अब वो पार्टिकल चाहे एलिमेंटल हो और चाहे बेटा जी वो मॉलिक्यूलर। दूसरा, और अगर मैं एनए की बात करूं तो एनए मेरे पास बराबर होगा 6.022 इंटू टेन की पावर 23, ठीक है। और मैं आपको एक और बात बोलता हूं, नंबर ऑफ पार्टिकल की कोई यूनिट नहीं होती, एनए भी जो है यूनिट नहीं है, मतलब इनकी भी कोई यूनिट नहीं होगी बाद में, ये फिर नंबर है, जैसे एक आदमी, दो आदमी, तीन आदमी, ठीक है भाई, 1 2 3 ऐसे। अब इसकी वैल्यू 6.022 इंटू टेन की पावर 23 कैसे आई मैं आपको बताता हूं। बेसिकली क्या हुआ, हम लोग ये देख रहे थे कि अगर हम किसी भी सब्सटेंस का वेट, किसी भी सब्सटेंस का वेट उसके मॉलिक्यूलर मास के बराबर ले लें, तो हमारे पास हमेशा उस सब्सटेंस का मोल 1 ही आएगा। और उन 1 मोल को अगर हम इस फॉर्मूले से कंपेयर करें तो हर बार हमारे पास नंबर ऑफ पार्टिकल 6.022 इंटू टेन की पावर 23 पार्टिकल ही आ रहे थे। तो बेसिकली 6.022 इंटू टेन की पावर 23 जो पार्टिकल्स हैं वो होते हैं हमारे पास एक मोल में प्रेजेंट पार्टिकल। कोई भी सब्सटेंस हो, चाहे वो CO2 हो, चाहे वो H2O हो, चाहे वो ऑक्सीजन अलग से हो, किसी का भी मोल हो, अगर उस सब्सटेंस के हमें एक मोल में पार्टिकल बताने होंगे कितने पार्टिकल होते होंगे, तो आप कहोगे 6.022 इंटू टेन की पावर 23। ये तीन फॉर्मूले बहुत इंपॉर्टेंट हैं, बाकी मोल के और भी फॉर्मूले हैं, सब बताऊंगा मैं, लेकिन ये तीन फॉर्मूले बहुत इंपॉर्टेंट हैं। बेसिकली ये तो एक ही फॉर्मूला है, वो तो बस थोड़ा डिफरेंस ये है कि अगर सब्सटेंस आपके पास एलिमेंटल स्टेट में है तो ग्राम एटॉमिक मास यूज कर लेते हैं, अदरवाइज मोलर मास यूज करेंगे हम मॉलिक्यूल के लिए तो, ठीक है। अब जरा देखो, ये भी मोल के बराबर, ये भी मोल के बराबर, तो क्या हम यहां से एक रिलेशन बना सकते हैं बेटा जी कि जो गिवन मास अपॉन में मोलर मास बराबर होगा नंबर ऑफ पार्टिकल अपॉन में एनए के बराबर। तो ये रिलेशन भी आपको याद रखना है कि अगर आपने ये रिलेशन याद रखा तो आप बहुत सारे क्वेश्चन आसानी से कर पाएंगे, ठीक है। तो सिर्फ इतना बेसिक्स थे जो आपको सीखने हैं। आगे मैं और चलता हूं भाई, आगे मैं आपको एक और कहानी बताता हूं इसके बारे में, वो क्या है जरा देखो। अगर किसी सब्सटेंस की अमाउंट वॉल्यूम में दे रखी हो, क्या बोला मैंने, अगर किसी सब्सटेंस की अमाउंट वॉल्यूम में दे रखी हो या फिर किसी सब्सटेंस की कोई, कोई जो सब्सटेंस है वो गैसियस स्टेट में हो, तो प्लीज कुछ हम आपके पास मोल के और भी फॉर्मूले जो आपको यूज करने हैं, ठीक है। मैं आपको एक और बताता हूं। If जो भी आपके पास सब्सटेंस है, substance is in gaseous state, gaseous state, तब अगर वो गैस आइडियल गैस की तरह बिहेव करती है तो मैं आपको बताऊँ मोल बराबर होगा बेटा जी पीवी बाय आरटी, इसके बराबर, जहाँ पर पी जो होता है वो प्रेशर होता है, ठीक है, वी जो होगा बेटा जी वॉल्यूम होगा, और आर जो होता है बेटा जी इसको हम यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट बोलते हैं, यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट। और टी जो होता है बेटा जी ये होता है हमारे पास टेम्परेचर, जो कि आपके फॉर्मूले में या किसी भी क्वेश्चन के अंदर ऑलरेडी दिया होगा। इधर देखो आर की जो वैल्यू है वो आपको यूज करनी है 0.0821, ठीक है भाई, तो ये आएगा लीटर एटीएम पर मोल पर केल्विन। कैसे आई ये सब मैं डिटेल में करवाऊँगा, लेकिन गैस स्टेट में, ठीक है। अभी तो बेसिकली आपको क्या करना है कि ये फॉर्मूला आपको यूज कर लेना है। अगर किसी क्वेश्चन के अंदर जो सब्सटेंस है उसकी अमाउंट आपको निकालनी हो मोल में और वहाँ पर वॉल्यूम वगैरह दे रखे हो, प्रेशर वगैरह दे रखे हो, तो आप इस फॉर्मूले से बेटा निकाल लेना, ठीक है। दूसरी चीज एक और बात ध्यान रखनी है, if substance is gas state, अब ये तो हुआ, ये जो फॉर्मूला आप यूज करते हो बेटा जी, ये तो होता है हमारे पास कैसा कि इस फॉर्मूले को आप कभी भी लगा लीजिए एट एनी स्टेट, कोई भी फॉर्मूला हो, कोई भी अवस्था हो, आप इसको लगा सकते हो अगर वो गैस आपका आइडियल बिहेव शो करती है तो। दूसरा हमारे पास क्या होगा जरा देखिए बेटा, आप लोगों ने कई बार बहुत सारे क्वेश्चन किए होंगे और उन क्वेश्चन को करते हुए वहाँ पर देखा होगा कि कई बार वहाँ पर सुनते हैं हम एसटीपी। क्या सुनते हैं हम? एसटीपी। तो एसटीपी सुनते हुए हुआ क्या, एसटीपी का मतलब क्या है, और वहाँ पर भी वॉल्यूम में और नंबर ऑफ मोल्स में बेटा जी एक रिलेशन होता है। एसटीपी का मतलब होता है स्टैंडर्ड टेम्परेचर एंड प्रेशर। क्या बोला मैंने? Standard temperature and pressure. अगर किसी न्यूमेरिकल के अंदर एसटीपी लिखा होता है तो आप समझ जाना कि वहाँ पर टेम्परेचर 0 डिग्री सेल्सियस है या फिर 273 केल्विन है और प्रेशर 1 एटीएम है। 1 एटीएम का मतलब जो सराउंडिंग हमारे ऊपर 1 एटीएम लगाती है। तो प्लीज जरा देखिए, एट एनी स्टेट ये हमारे पास ऊपर था। अब दूसरे वाले में हम कहेंगे क्या भाई, एट एसटीपी। एसटीपी पे अगर हम मोल निकालेंगे बेटा तो हमारे पास रिलेशन क्या होता है कि वॉल्यूम ऑफ सब्सटेंस वो यानी वो गैस स्टेट बराबर होगा 22.4 इंटू में एन, ठीक है भाई। और ये जो वैल्यू होती है, जो वॉल्यूम निकालते हैं हम लोग, ये हमारे पास आती है लीटर में।
ठीक है, ये क्या होती है हमारे पास लीटर में। अगर किसी भी क्वेश्चन के अंदर आपको वॉल्यूम दे रखी है किसी भी गैस की, आप उसको डिवाइड कर देना 22.4 से तो मोल आ जाएंगे। ठीक है, अगर वॉल्यूम दे रखी होगी बेटा जी एमएल में, तब आप 1000 से मल्टीप्लाई करके एन निकाल लेना। तो यहां पर मैंने सिर्फ और सिर्फ फॉर्मूले समझाए, इससे ज्यादा कुछ नहीं समझाया। और मैं आपको बताऊं, अगर आपको बेसिक बेसिकली ये चार फॉर्मूले याद हुए, 1 2 और ये रिलेशन 3 और ये वाला बेटा अगर फॉर्मूला याद हो गया, तो मोल कॉन्सेप्ट का एक भी क्वेश्चन ऐसा नहीं होगा जो आप नहीं कर पाएंगे, ये मेरी गारंटी है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं आगे। अब हम बात करेंगे सर कुछ एग्जांपल दीजिए। जैसे पहला मेरा आप लोगों से क्वेश्चन है, the value of Avogadro constant is. तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है, एवोगैड्रो कांस्टेंट की वैल्यू को याद रखना। अगर तुम याद रखोगे तभी तो आगे सीखोगे ना भाई। तो मैंने यहां पर देखा कि सर आपने तो लिखवाया हुआ है, वैसे आंसर आपको मिल जाएगा, वैल्यू ऑलमोस्ट ए की और बी की क्या हो गई बेटा जी सेम, राइट। और आप देखोगे सी की भी क्या हो गई सेम, लेकिन जो यूनिट है यहां पर दे रखी है मोल, यहां पर दे रखी है मोल इनवर्स। और मैंने आपको बताया था नंबर ऑफ पार्टिकल्स की कोई यूनिट नहीं होती। तो आप देखोगे कि 6.022 इंटू टेन की पावर 23 और इसकी कोई यूनिट नहीं है, तो आप इसी को टिक करके आगे बढ़ जाओगे। बड़ा सिंपल था। अब होती है कहानी शुरू मोल कॉन्सेप्ट की। प्लीज जरा देखिए, अगर मैं आप लोगों से एक बात कहूं, मैं आप लोगों से एक बात कहूं, एक क्वेश्चन दे दूं बेटा। क्वेश्चन मैंने कहा calculate the number of moles, the number of moles of 27 gram of water, 27 gram of water. तो इस टाइप के आपको क्वेश्चन मिलेंगे। आपको दिखेगा सर बात तो सही है, यहां पर एक सब्सटेंस दे रखा है जिसका नाम वाटर है, राइट, और उसकी अमाउंट दे रखी है 27। आप लोगों को कन्वर्ट किसमें करना है, आप कन्वर्ट करना चाहते हो उसको मोल में, क्योंकि मोल ही पूछे हैं। तो जरा देखो, तो यहां पर आप क्या करोगे कि मोल का फॉर्मूला जानते हो और आप ये भी जानते हो कि ये जो सब्सटेंस है ना ये मोलिकुलर लेवल पे है, एटॉमिक लेवल पे नहीं है। तो फॉर्मूला कौन सा लगेगा, आप कहोगे सर गिवन मास अपॉन में मोलर मास। अगर आप ध्यान से देखोगे इस क्वेश्चन के अंदर गिवन मास जो है वो ग्राम में आपको दिया हुआ है, मोलर मास आपको कैलकुलेट करना लास्ट वाले लेक्चर में सिखाया ही था। अब आप क्या करोगे सर, मोलर मास अगर मैं कैलकुलेट करना चाहूं वाटर का, तो वो बराबर होगा कि टू इंटू में हाइड्रोजन का atomic mass plus one into में ऑक्सीजन का एटॉमिक मास, और मेरे पास आएगा टू इंटू में वन प्लस वन इंटू में सिक्सटीन, और ये हो जाएगा मेरे पास एटीन। राइट और रॉन्ग आपको सर समझ में आ गया। अब जरा देखो यहां पर मेरे पास n बराबर किसके आया, 27 डिवाइड बाय 18, और यहां पर आप अगर सोल्व करोगे तो ये जाएगा 2 टाइम्स, ये जाएगा 3 टाइम्स, और ये बराबर होगा 1.5 मोल। इस तरीके से आप मोल कैलकुलेट कर लोगे उसी सब्सटेंस के।
अब उसी क्वेश्चन के अंदर आपसे यह भी पूछा जाए कि सर ये बात तो सही है कि हमने ग्राम को मोल में कन्वर्ट कर लिया, अगर मुझे इस मोल को नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स में कन्वर्ट करना होता, अगर क्वेश्चन ऐसा होता कि वो कहता कि calculate the number of particles या number of H two O molecules present in 27 gram, तब हम क्या करते? तो जरा देखो, सिंपल है, जरा देखो क्या हुआ भाई। दूसरा क्वेश्चन, दूसरा क्वेश्चन क्या कह रहा है वो, calculate the number of, calculate the number of H2O molecules, H2O molecules present in 27 gram. ठीक है भाई, अब जरा देखो बेटा, जब हमें यह करना पड़ जाए तो मुझे एक बात तो समझ में आ गई कि ये 27 ग्राम दिया हुआ था उस क्वेश्चन के अंदर, और यदि ये 27 ग्राम हुआ और हमें नंबर ऑफ पार्टिकल निकालने हो तो हम एक बात जानते हैं कि मोल का फॉर्मूला होता है given mass divide by molecular mass, right और रॉन्ग? आप कहोगे सर बिल्कुल सही बात है। और आप लोगों ने यह भी पढ़ा होगा मोल का एक फॉर्मूला कि मोल बराबर होता है नंबर ऑफ पार्टिकल यानी number of divide by N A. दोनों ही मोल के बराबर हैं, दोनों ही एन के बराबर हैं, तो क्या हम यहां पर लिख सकते हैं उस रिलेशन से कि गिवन मास अपॉन में मॉलिक्यूलर मास बराबर होगा नंबर ऑफ पार्टिकल अपॉन में एन ए, राइट और रॉन्ग? आपको कि सर बिल्कुल सही बात है। अब इस क्वेश्चन के अंदर आपको वेट दिख रहा है 27, मॉलिक्यूलर मास दिख रहा है बेटा जी कितना 18, जो कि हमने कैलकुलेट करा था। आपको एन ए से मल्टीप्लाई करनी है, number of particle of H two molecule भी आ जाएंगे। बड़ा सिंपल है। क्या करोगे आप, जरा देखो क्या करोगे भाई, वैल्यू पुट करनी है आप लोगों को। वैल्यू पुट करोगे तो यहां पर कितना आएगा 27, यहां पर कितना आएगा 18, यहां पर क्या लिखोगे एन, ये तो कैलकुलेट ही करना पड़ेगा। और मैंने एन ए जो है एवोगैड्रो कांस्टेंट को एन ए की फॉर्म में छोड़ दिया, तो हमारे पास जो पार्टिकल्स आएंगे, ठीक है भाई, जो नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स आएंगे एच टू ओ के, वो बेसिकली आएंगे हमारे पास 1.5 इंटू में एन ए, क्योंकि क्रॉस मल्टीप्लाई करना आपको क्लास नाइन्थ में ही सिखा दिया था आपकी फेवरेट मैडम ने। समझ में आई बात? चलो, तो इस टाइप से आपको क्वेश्चन करने हैं भाई कि कोई भी सब्सटेंस हो उसका आपको मास दिया होगा मोल में कन्वर्ट करना, मास दिया होगा नंबर ऑफ पार्टिकल में कन्वर्ट करना, ठीक है। या फिर आगे देखते हैं, आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, जरा देखिए ध्यान से, उसी कॉन्सेप्ट पर बेस्ड है जो मैंने आपको भी धीरे धीरे कराए। क्या लिखा है इसने, sir the number of atoms present in 0.05 gram of water. ध्यान से समझना, नंबर ऑफ मॉलिक्यूल की बात नहीं करी इसने, यह क्या कह रहा है, नंबर ऑफ एटम्स।
पहले तो हम ये जानेंगे कि जो वाटर है इसका शक्ल कैसी है, कैसा दिखता है ये। तो आप कहोगे सर H2O होता है वाटर, राइट, और जो ये वेट दे रखा है ये हमें वाटर का दे रखा है, एटम्स का थोड़ा ही दिया है। तो हम लोग क्या करेंगे जरा देखिए, हम लोग एक काम करते हैं कि पहले वाटर के मोल्स निकाल लेते हैं या नंबर ऑफ पार्टिकल्स ही निकाल लेते हैं। तो हमने देखा कि सर अभी एक रिलेशन आपने पढ़ाया है नंबर ऑफ पार्टिकल और वेट वगैरह में रिलेशन क्या था, गिवन मास अपॉन में, ऐसा कह लीजिए नंबर ऑफ पार्टिकल अपॉन में एन ए बराबर गिवन मास अपॉन में मोलिकुलर मास। अब जरा सोचकर देखिए, ये एन मुझे निकालना है number of particle of H2O। तो जरा देख, ध्यान से देखना बेटा, N of H2O, N ने मैंने एज इट इज छोड़ दिया अभी, ये मेरे पास कितना है 0.05 ग्राम। सॉल्व करूंगा मैं इसके मोलर मास को तो मैं यहां पर 18 लिख दूंगा। अब मैंने क्रॉस मल्टीप्लाई करी, क्रॉस मल्टीप्लाई करने पर मैंने पाया कि जो नंबर ऑफ H2O molecules आए हैं वो हमारे पास 0.05 डिवाइड बाय 18 Na के बराबर है। अब जरा देखो बेटा, प्लीज ध्यान से देखना, प्लीज ध्यान से देखना। एक बात बताओ, अगर मैं आपसे कॉमन सेंस वाली बात पूछूं कि H2O के अंदर कितने नंबर ऑफ पार्टिकल हैं, अपना पूरा मैथ लगा लेना। आप कहोगे सर H2O के अंदर तो 3 एटम हमें दिख रहे हैं, 2 हाइड्रोजन के एटम है, एक ऑक्सीजन का एटम होगा, हाँ या ना? आप कहोगे सर बिल्कुल सही बात है, ये तो बिल्कुल क्लियर है। तो एक बात बताओ, अगर मैं 2 मॉलिक्यूल ले लूं H2O के तो कितने पार्टिकल हो जाएंगे? आप कहोगे सर 6 हो जाएंगे। मैंने कहा अगर मैं 3 H2O molecule ले लूं तो कितने हो जाएंगे? आप कहोगे 9। और मैं कह रहा हूं अगर मेरे पास एन मॉलिक्यूल हुआ H2O के तो आप कहोगे सर 3 इंटू में एन, है ना भाई, 3 से गुना कर रहे हैं हम लोग। तो मैंने एक चीज देखी यहां पर, एक रिलेशन, अगर मैं H2O को देखता हूं तो one molecule, one molecule of H2O has 3 atoms, ऐसे समझना कि इसके अंदर एक एटम है। और इस लाइन को, ये जो ये मैंने आपको यहां इक्वेशन लिखी है, इसको मैथमेटिकल इक्वेशन की तरह सोचना है। ऐसे सोचना है कि जिस वैल्यू से मल्टीप्लाई मैं लेफ्ट हैंड साइड में करूंगा उतने से ही मल्टीप्लाई मुझे राइट हैंड साइड से भी करनी पड़ेगी। और आप ध्यान से देखना, यहां पर ध्यान से देखना मेरे लाल प्यारो, मुझे पता है कि मेरे पास H2O के इतने पार्टिकल हैं। अगर मैं इतने पार्टिकल को यहां पर रख दूं तो मेरे पास कितना आएगा, 0.05 डिवाइड बाय 18 Na। अगर मेरे पास मॉलिक्यूल थे किसके, ऑफ H2O के, तो एक तरीके से क्या हुआ, ये तो 1 है, ये वैल्यू को जब 1 से मल्टीप्लाई किया हुआ तो यही वैल्यू आ गई होगी। तो कहने का मतलब ये हुआ कि 0.05 डिवाइड बाय 18 को और Na को दोनों साइड मल्टीप्लाई करना है। और जैसे ही आप मल्टीप्लाई करोगे ना तो आप देखोगे 0.05 डिवाइड बाय 18 और यहां पर लिखा आपने Na, ठीक है, और इनटू में थ्री, थ्री तो रहेगा ही एज इट इज, तो थ्री ये हमारे पास क्या हो जाएंगे एटम्स। अब मैं यहां पर वैल्यू पुट करता हूं भाई Na की, कितना था 0.05 डिवाइड बाय 18 इंटू में 6.022 इंटू 10 की पावर 23 इंटू में 3। जैसे ही आप इसको सॉल्व करोगे क्या आएगा, जल्दी से सॉल्व करो। आप कहोगे सर सॉल्व करने पर हमारे पास आया है 5.01 इंटू 10 की पावर 21। ये बेटा जी एक सिंपल तरीका था, जो आपको अमाउंट दे रखी होगी वाटर की, उसमें आपको नंबर ऑफ एटम कैलकुलेट करने थे टोटल, ना कि मॉलिक्यूल। अगर मॉलिक्यूल पूछता तो आप यहां पर रुक जाते, यहां पर एनए की वैल्यू रख देते तो आंसर आ जाता, ठीक है भाई। और मॉलिक्यूल के अंदर एटम तीन है तो हमने तीन से मल्टीप्लाई करके फाइनल आंसर रख दिया। अब तुम्हें समझ में आना चाहिए, नहीं तो श्राप मिलेगा तुम लोगों को, ठीक है। आगे बढ़ते हैं भाई अगले क्वेश्चन की तरफ। बहुत सही क्वेश्चन है, बिल्कुल आसान क्वेश्चन। क्या कह रहा है ये, the mass of oxygen in 3.6 mole of water is. आप मुझे कॉमन सेंस वाली बात बताइए, अगर मैं वाटर को लिखूं तो वाटर का फॉर्मूला कैसा होता है? आप कहोगे सर वाटर का फॉर्मूला H2O है। बहुत बढ़िया, क्या दिया है इसके बारे में? आप कहोगे सर इसमें ना यहां पर पूछा है कि इसके जो मोल हैं वो हमारे पास कितने हैं, थ्री मोल हैं। कितने हैं बेटा जी? थ्री मोल है हमारे पास। मैंने आपको एक बात बताई थी, याद करना, कि जो हमारे पास, अ, क्या नाम रिएक्शन होती है Chemistry के अंदर, या जो कॉम्बिनेशंस होते हैं वो मोल में होते हैं। अगर हम एक बात कहें कि एक मॉलिक्यूल H2O में कितने ऑक्सीजन एटम हैं, एक मॉलिक्यूल H2O में कितने ऑक्सीजन एटम हैं, तो आप कहोगे सर एक ऑक्सीजन एटम है, ठीक। अगर मैं आपको यह कहूं कि एक मोल H2O में कितने मोल ऑक्सीजन है, तो आप कहना कि इसी प्रोपोर्शन में कि जितने मोल H2O के होंगे उतने ही मोल हमारे पास क्या होंगे, आपके पास, अ, ऑक्सीजन के होंगे। क्योंकि फॉर्मूले को देखकर यह बात पता लगती है। अगर आप सिर्फ फॉर्मूला देखते हो, वाटर का एक मॉलिक्यूल है, यानी यहां पर स्टोकियोमेट्री वन है, एक लिखा हुआ है या नहीं लिखा हुआ तो वन मान लेंगे। तो यहां से हम क्या समझेंगे भाई कि sir one mole of H2O contain one mole of oxygen atom. ये हमें ध्यान रखना है कि ऑक्सीजन एटम इतने हैं। आप मुझे एक और बात बताओ बेटा कि भाई एक बात बताओ, ये बात तो कंफर्म है, लेकिन मेरे पास टोटल मोल जो है वाटर के वो कितने हैं, 3.6 इतने मोल थे। तो अगर मैं देखूं कि 3.6 H2O में कितने मोल ऑक्सीजन के होंगे, तो मुझे 3.6 को इस इक्वेशन में दोनों साइड मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। ये अगर आपने थोड़ा थोड़ा सीख लिया तो आप सारे क्वेश्चन कर लेंगे। यहां पर आप लिखोगे क्या, 3.6 इंटू में 1, क्योंकि ये मैथमेटिकल इक्वेशन थी, मोल ऑफ H2O बराबर होगा 3.6 मोल ऑफ ऑक्सीजन एटम। तो एक तरीके से कहीं ना कहीं ऑक्सीजन के मोल आ गए कि नहीं आ गए? बोलो बोलो, आप कहोगे सर आ गए, चलो ऑक्सीजन के मोल भी आ गए। अब हमें जब ऑक्सीजन के मोल पता लग गए हैं और हमें क्या निकालना है? मास ऑफ ऑक्सीजन। ऑक्सीजन क्या है? एलिमेंट होता है ऑक्सीजन, ध्यान रखना, ऑक्सीजन क्या है? एलिमेंट। तो जब मैं यहां पर इसका मास कैलकुलेट करने जाऊंगा और मुझे इसके मोल पता हो तो एक फॉर्मूला होता है मोल बराबर गिवन मास अपॉन में ग्राम एटॉमिक मास। जब यहां पर आप क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो वेट किसके बराबर आएगा? मोल इंटू में ग्राम एटॉमिक मास। मोल हमारे पास ऑक्सीजन के कितने होंगे? 3.6, एटॉमिक मास 16, सॉल्व करेंगे आपके पास आएगा 57.6 ग्राम। तो I hope इस तरीके से भी आप क्वेश्चन कर लेंगे जो मोल से रिलेटेड होंगे, राइट। चलो आगे बढ़ते हैं। देखो आपको क्या दे रखा है, मोल प्रपोर्शन को पहचानना है, मोल कॉन्सेप्ट को लगाना है और वही बहुत सिंपल सिंपल क्वेश्चन करते जाने हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं भाई। अब देखिए बेटा यहां पर एक क्वेश्चन दिया गया है, the ratio of masses of oxygen and nitrogen in a particular mixture is one ratio four, the ratio of number of their molecule is. और ये क्वेश्चन आईआईटी जेई, आईआईटी जेई 2014 का क्वेश्चन है बेटा जी। ऐसा नहीं है कि बहुत टफ क्वेश्चन है और ऐसा भी नहीं है कि आप ऐसे कर लोगे, ठीक है। बड़ा सिंपल सा है। हम लोग एक फॉर्मूला जानते हैं, अगर आपको याद हो, नंबर ऑफ पार्टिकल्स में और मोल में क्या फॉर्मूला होता है कि मोल बराबर होता है सर नंबर ऑफ पार्टिकल में और डिवाइड बाय एन ए। ये आपने सुना होगा। मैं अगर ऐसा कर दूं कि मेरे पास नंबर ऑफ पार्टिकल बराबर क्या होगा, मोल इंटू में एन ए, ये बात आप जानते हैं कि नहीं? बोलो बोलो। आप कहोगे सर बिल्कुल सही बात है कि अगर मैं मोल की क्रॉस मल्टीप्लाई कर दूं तो नंबर ऑफ पार्टिकल के बराबर हो जाएगा। अब हमारे पास दो अलग अलग स्पीसीज है, प्लीज समझिएगा, दो अलग अलग स्पीसीज है, इस रिलेशन को हम बनाएंगे। अगर मैं कहूं कि मेरे पास फोर, अ, ऑक्सीजन, फोर ऑक्सीजन की अगर मैं बात करूं, O2 की बात करूं बेटा, तो ऑक्सीजन के लिए अगर मैं यहां पर लिखूं तो मैं लिखूंगा number of particle of O2 बराबर होंगे मोल्स ऑफ O2 into में Na। ये मैंने इक्वेशन 1 मान ली। दूसरा तरीका देखिए भाई, अगर मुझे ऑक्सीजन नाइट्रोजन के बारे में करना हो तो मैं लिखूंगा फोर एन टू। एन टू के लिए नंबर ऑफ एन टू कैसे आएंगे भाई, सेम टू सेम फॉर्मूले से कि मोल ऑफ एन टू इंटू में एन ए एवोगैड्रो कांस्टेंट, ये हमेशा कांस्टेंट रहेगा। आप लोगों ने क्या किया, बड़ा सिंपल तरीका है, इक्वेशन 1 और इक्वेशन 2 को डिवाइड कर दीजिएगा। इक्वेशन 1 पहले ये देखते हैं कि किससे क्या पूछा है। हाँ, ऑक्सीजन का नाइट्रोजन से पूछा है, तो हम कहेंगे equation one divide by equation two, तो आप देखोगे number of particle of O2 divide by number of particle of N2 बराबर किसके आएँगे, जल्दी से देखिए। आप कहोगे sir mole of O2 divide by mole of N2, और यहाँ पर आप लिखोगे Na और यहाँ पर लिखोगे आप Na, तो ये कैंसिल आउट हो जाएँगे, यस और नो? आप कहोगे सर ये तो समझ में आ गया। और हम लोग ये भी जानते हैं बच्चों, क्या इधर देखो मोल बराबर होता है given mass divide by molar mass. बस हमें इन मोल को given mass by molar mass की फॉर्म में ही रखना है। तो जरा देखो, इधर देखो, देखो number of O2 divide by number of N2 बराबर given mass of O2 divide by molar mass of O2। यहां पर given mass of N2 divide by molar mass of N2। आप वैल्यू पुट करिए, O2 का गिवन मास, जरा देखो अगर हम इसको मल्टीप्लाई इससे कर दें और इसकी मल्टीप्लाई इससे कर दें तो आप लिखोगे given mass of O2 divide by given mass of N2, right, into में ये ऊपर चला जाएगा, तो यहां पर लिखेंगे मोलर मास ऑफ N2 और यहां पर आएगा मोलर मास ऑफ O2। जरा देखिए, the ratio of masses of oxygen and nitrogen, यानी ऑक्सीजन और नाइट्रोजन का जो मास रेशियो है वो गिवन दे रखा है वन बाय फोर, राइट, यानी weight of O2 divide by weight of N2 पहले से ही दिया है वन बाय फोर। तो आप वैल्यू पुट कर देना भाई यहां पर, और आप जैसे ही वैल्यू पुट करोगे और सारी वैल्यू रखोगे तो हमारे पास क्या आएगा, इसकी जगह पर वन बाय फोर रखा, और हम लोग जानते हैं कि molar mass, molar mass of N2 कितना होता है 28, और ये किसके बराबर होगा बेटा जी 32। जैसे आप इसको सॉल्व करोगे तो फोर वन जा फोर और हमारे पास आएगा फोर सेवन जा ट्वेंटी एट, तो रेशियो आएगा सेवन रेशियो थर्टी टू। अब जरा देखो भाई कौन सा ऑप्शन मैच करता है इससे, जल्दी से आंसर देखिए। आप कहोगे सर इससे बड़ा सिंपल ही ऑप्शन नंबर ए आ जाएगा और इसी को हमें टिक करके आगे बढ़ना है। चलिए भाई अब मेरी महासेना जल्दी से बताएगी नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या होने वाला है। और ये क्वेश्चन जैसे आपने नोट्स किया, अब यहां पर पूछा गया है number of atoms in 500 gram of Fe, atomic mass दे रखा है 56 ग्राम पर मोल, ठीक है भाई, सब दिया है। ये क्वेश्चन भी आईटी जेई 2002 का है। ये मत सोचना कि इतना इजी है तो आईटी में नहीं आया होगा। आपको एक एक क्वेश्चन लगाते हुए जाना है, चाहे वो इजी हो चाहे वो टफ हो। और आप देखना कि जैसे आप स्टार्टिंग करोगे आप कहां पर थे, और जब लेक्चर खत्म होगा या मतलब टॉपिक खत्म होगा तब आपका स्टेटस, जब आपका लेवल कॉन्सेप्ट को देखने का, क्वेश्चन को करने का कहां पर होगा। ठीक है भाई, तो चलो देखो जरा, यहां पर लिखा हुआ है number of atoms in 560 gram of iron. आप मुझे एक बात बताओ बेटा, मुझे एक बात पता लग गई कि mole directly proportional to number of particle है, समझना।
Mole directly proportional number of particle है। क्यों? क्योंकि हमारे पास एक फॉर्मूला है मोल बराबर नंबर ऑफ पार्टिकल अपॉन में एन ए। अब एन ए तो कांस्टेंट है, इसका मतलब तो क्या हुआ कि भाई जितने ज्यादा मोल होंगे उतने ज्यादा आपके पास नंबर ऑफ पार्टिकल्स भी होंगे। सिंपल सिंपल डायरेक्टली रिलेशन का प्रोसेस है। तो हमने सबसे पहले क्या काम किया, आयरन के मोल कैलकुलेट कर लिए। क्या कर लिया हमने, आयरन के मोल कैलकुलेट कर लिए। तो जब मैं मोल निकालूंगा एफई के और हमारे पास वेट दे रखा है तो फॉर्मूला क्या लगेगा, वेट अपॉन में एटॉमिक मास वाला। ये हमारे पास 56 ग्राम हो जाएगा बेटा जी। और हमें पता है कि इसका जो ग्राम एटॉमिक मास है या एटॉमिक मास है वो हमारे पास 56 दिया है। सॉल्व करो, बहुत खतरनाक Mathematics लगेगा इसमें। तो आप देखोगे कि भाई इसमें तो ओनली 10 मोल आया। कितने मोल आया? 10 मोल आ गया। अब जरा देखो, 10 मोल मैंने कैलकुलेट कर लिया आयरन की। अब मैं देखता हूं बेटा जी इस ए ऑप्शन में क्या दिया है। आप मुझे एक बात बताओ, यहां पर लिखा गया है is twice that of 70 gram of nitrogen. N दिया है, N2 नहीं दिया है, एन दिया है। तो जरा देखो, अगर मैं ऑप्शन ए की बात करता हूं तो मुझे वेट ऑफ एन की बात करनी है, नाइट्रोजन है ये, वेट ऑफ नाइट्रोजन की अगर मैं बात करूं तो वो दे रखा है 70 ग्राम, और मुझे एटॉमिक मास पता है नाइट्रोजन का कितना होता है 14। मैं मोल निकालना चाहता हूं गिवन मास अपॉन में, गिवन मास अपॉन में atomic mass 70 divide by 14 equals to आएगा 5 मोल। कितना आया? 5 मोल। मैंने आपको क्या बताया कि यहां पर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, ठीक है भाई। डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का मतलब क्या हुआ कि जितने गुना आपके पास मोल होते हैं उतने ही गुना आपके पास नंबर ऑफ पार्टिकल भी होंगे। तो हमने ये देखा कि भाई यहां पर 10 मोल थे, ये 5 मोल है, और इसने बोला है कि is twice that of 70 gram N, यानी नाइट्रोजन से दो गुना है किसके मोल, आयरन के मोल। तो ये जो स्टेटमेंट है ये कहीं ना कहीं हमारे सामने करेक्ट है। आगे देखिए भाई, आगे हमारे पास आती है बात ऑप्शन नंबर बी की। जब हम बी ऑप्शन पे जाएंगे तो यहां पर क्या लिखा है, is half that of 20 gram hydrogen. तो हाइड्रोजन किस फॉर्म में दिया है, मॉलिक्यूलर फॉर्म में या एटॉमिक फॉर्म में? आप कहोगे सर एटॉमिक फॉर्म में दे रखा है, सिंगल हाइड्रोजन है, अकेला है। तो हम यहां पर एटॉमिक मास वाला फॉर्मूला लगाएंगे। तो हमने देखा कि मोल बराबर क्या हुआ भाई, गिवन मास अपॉन में एटॉमिक मास, और हम लोग जानते हैं कि वेट दे रखा है हमारे पास 20 ग्राम और एटॉमिक मास ऑफ हाइड्रोजन कितना होता है 1, तो ये क्या हो जाएगा 20 मोल हो जाएंगे ओवरऑल। क्या दिया है, is half that of 20 mole, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ भाई कि जो आयरन के मोल थे ना, आयरन के मोल हाइड्रोजन के मोल से आधे हैं, ये बात भी करेक्ट हो गई, ठीक है। और हम लोग जानते हैं कि अगर मोल आधे हुए हैं तो नंबर ऑफ पार्टिकल भी आधे हुए होंगे।
अब यहां पर दिया है कि भाई कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा, तो आप ध्यान से देखिए ए भी करेक्ट है, बी भी करेक्ट है, तो इसलिए सी ऑप्शन पे जाएंगे कि both A and B are correct, तो इसको आपको टिक करके आगे बढ़ना है। तो ये क्वेश्चन भी इजी था, अगर आप देखोगे तो बहुत इजी था, और आप ये भी देखोगे कि ये इजी होने के बावजूद भी आईआईटी 2022 में, सॉरी टू टू में, 2002 में आया था। ठीक है, चलिए अब इसको जल्दी से नोट करिए और बढ़ते हैं बेटा जी आगे अगले क्वेश्चन की तरफ, क्योंकि हम इस कॉन्सेप्ट को इतने सारे क्वेश्चन करके डील करेंगे कि कॉन्सेप्ट में कभी रहेगा ही नहीं, कोई प्रॉब्लम ही नहीं आएगी। अब हम बात करेंगे भाई एटॉमिसिटी की, कि ये बवाल बताइए सर एटॉमिसिटी का क्या रोल है और मोल कॉन्सेप्ट से क्या लेना देना है। मैं आपको बताना चाहता हूं कि एटॉमिसिटी का मतलब होता है किसी भी मॉलिक्यूल के अंदर कितने एटम है। सच बताऊं तो नंबर ऑफ संख्या ही है कि किसी भी मॉलिक्यूल के अंदर कितने एटम होंगे, इसी को हम एटॉमिसिटी कहते हैं। लेकिन वो एटॉमिसिटी पूरे मॉलिक्यूल की होगी। जैसे मान लीजिएगा अगर मैं ये कहूं मेरे पास एक फेवरेट एग्जांपल है C two H five O H, right, ये हमारे पास अल्कोहल का एग्जांपल है। अगर मैं आपको कहूं कि भाई इसके अंदर कितने नंबर ऑफ एटम है इसके एक मॉलिक्यूल में, तो आप कहोगे सर इसके अंदर दो कार्बन है, फाइव और वन सिक्स हाइड्रोजन है और एक ऑक्सीजन है, तो टोटल मिलाकर इसके अंदर नाइन एटम होंगे सर। तो इसका मतलब क्या हुआ, atomicity of, atomicity of C two H five O H भी आपके पास नाइन होगी। एटॉमिसिटी, एटॉमिसिटी है क्या? बेसिकली किसी भी मॉलिक्यूल के अंदर present number of atom, number of atom. तो जरा देखिए, ये कॉन्सेप्ट इसलिए समझा रहा हूं बेटा क्योंकि इससे रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं और आप अच्छी अच्छी बुक्स में पढ़ेंगे, जैसे कोई भी बुक होती है, कोई भी मॉड्यूल करते हैं तो वहां पर भी ऐसे क्वेश्चन बहुत आते हैं। ठीक है, जरा देखिए, बात करते हैं हम लोग C two H five O H का एग्जाम्पल देते हुए। ठीक है भाई, कि एटॉमिसिटी क्या है। तो मैंने कहा कि भाई एटॉमिसिटी जो है वो हमारे पास क्या हो जाएगी, the number of, the number of atoms present in a molecule, किसी मॉलिक्यूल में प्रेजेंट नंबर ऑफ एटम्स की संख्या। अगर मैं C two H five O H की बात करता हूं तो यहां पर पहले हम मॉलिक्यूलर एटॉमिसिटी की बात करेंगे। ठीक है भाई, तो एटॉमिसिटी हो जाएगी किसकी बेटा जी, atomicity of C two H five O H. ध्यान से देखना इस कॉन्सेप्ट को, पूरा मॉलिक्यूल लिया है। ठीक है भाई, कितनी हो जाएगी जल्दी से बताना। आप कहोगे सर कैलकुलेट कर लो सारे एटम को, तो मेरे पास हो जाएंगे नाइन। अब मैंने कहा कि अगर मैं इसी मॉलिक्यूल के अंदर हाइड्रोजन के टर्म में पूछूं, क्या पूछूं, हाइड्रोजन के टर्म में पूछूं तो कितना होगा। तो जरा देखिए, अगर मैं यहां पर लिखता हूं कि atomicity of hydrogen in C two H five O H, तो आप क्या कहोगे भाई कि C two H five O H में छह हाइड्रोजन है, तो हमारे पास छह हाइड्रोजन एटम हो जाएंगे, तो एटॉमिसिटी ऑफ हाइड्रोजन कितनी हो गई, सिक्स। सेम टू सेम अगर मैं बात करूं ऑक्सीजन की, कि ऑक्सीजन की एटॉमिसिटी कितनी होगी C two H five O H में, तो हमारे पास क्या आएगा बेटा जी, atomicity of oxygen in C two H five O H, तो वो हमारे पास कितनी आएगी बेटा जी, वन, क्योंकि पूरे मॉलिक्यूल में एक ही है। आगे देखो, आगे जब हम बात करेंगे कि कार्बन की कितनी होगी, तो आप लोगों क्या करोगे भाई, atomicity, atomicity of carbon in C two H five O H equals to two. I hope आप लोगों को यह बात समझ में आ गई होगी। अब मैं आपको एक कहानी बताता हूं कि इसका लेना देना मोल से कैसे हुआ, इसका लेना देना मोल से कैसे हुआ, प्लीज समझिएगा। मैं अगर इसका एक मॉलिक्यूल लूं तो इसके अंदर कितने एटम आए, आप कहोगे सर नाइन। मैं कह रहा हूं अगर मैं इसका एक मॉलिक्यूल लूं, इसके अंदर हाइड्रोजन कितने आए, आप कह रहे हो सिक्स। यानी कहीं ना कहीं इसके अमाउंट, इसके पार्टिकल, इसके पार्टिकल में कोई ना कोई रिलेशन है। और पार्टिकल्स का अगर मैं मोल के साथ रिलेशन देखूं तो आप लोगों को पता है कि mole is directly proportional to number of particle. तो यानी पार्टिकल का पार्टिकल के साथ रिलेशन है, इसीलिए हो सकता है कि अगर मैं इसके मोल लूं तो उनका रिलेशन मोल से हो। और फिर हमने क्या किया, यहां से मुझे एक रिलेशन समझ में आएगा जो आप लोगों को बहुत सारे क्वेश्चन में फॉलो करना है, क्योंकि ये बिल्कुल बेसिक चल रहा है। अब ये मत समझना कि आईआईटी जेईई आज वाले लेक्चर से निकलेगा, ये बिल्कुल बेसिक चल रहा है। अगर आपको ये धीरे धीरे कॉन्सेप्ट समझ में आने लगे तो फिजिकल Chemistry के किसी भी क्वेश्चन में आप गुम नहीं होंगे, खो नहीं जाओगे। ये नहीं ऐसा नहीं होगा कि हमें सर पता ही नहीं करना क्या है, आंसर गलत नहीं आएंगे। क्या करना है आपको जरा देखो, पहले हम सीख रहे हैं। हमने देखा कि अगर मैं इसका एक मॉलिक्यूल लेता हूं तो नाइन एटम आते हैं। ये किस प्रपोर्शन में थे, पार्टिकल के प्रपोर्शन में थे। जब मैंने इसका एक मॉलिक्यूल लिया तो वो भी पार्टिकल था, इनके एटम की बात कर रहा हूं तो ये भी आपके पास पार्टिकल ही है। बट मैं ये बात जानता हूं कि मोल्स जो हैं वो नंबर ऑफ पार्टिकल के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। अगर मैं रिलेशन मोल के बारे में पूछूं तो आपको मोल के बारे में भी वैसा ही रिलेशन बनाना पड़ेगा। तो जरा देखिए, यहां पर मैं लिख रहा हूं one mole, one mole of C two H five O H equals to कितने मोल कार्बन के होंगे जल्दी से बताइए। कि सर एक के अंदर दो कार्बन है तो इसका मतलब एक मोल के अंदर हम लिखेंगे two mole of carbon atom, ऐसे लिखना है बेटा जी। आगे देखो, अगर वो कहता है कि one mole of C two H five O H के अंदर कितने हाइड्रोजन होंगे, तो आप कहोगे six mole of hydrogen atom. फिर मैं कह रहा हूं कि भाई ऑक्सीजन कितने होंगे, तो आप कहोगे one mole of C2H5OH equals to कितने होंगे? आप कहोगे भाई कितना कि sir 1 mole of oxygen atom. तो ये आपको रिलेशन बनाने आने चाहिए। अगर ये रिलेशन बनाओगे तभी मोल कॉन्सेप्ट के सारे के सारे क्वेश्चन आप कर पाओगे बेटा, ठीक है। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं हम थोड़ा सा, अगर आपने नोट कर लिया हो तो फुल स्पीड के साथ 1 2 3 जल्दी से भाई आगे बढ़ते हैं हम। अब जरा देखो प्लीज समझिएगा, ये तो एक इलस्ट्रेशन थी। अब मुझे आपसे एक और क्वेश्चन करना है, और वो क्वेश्चन है आपका भाई आपका फेवरेट H2SO4। Please आप कॉमन सेंस लगाना। मैं यहां पर एक फिल इन द ब्लैंक्स बनाऊंगा, आपको इसका आंसर देना पड़ेगा। मैं कह रहा हूं कि one mole, one mole of H2SO4 contains dash mole of hydrogen atoms. ये आपको बताना पड़ेगा भाई, आपके लिए होमवर्क है। मैं कह रहा हूं कि भाई 1 mole of H2SO4, 1 mole of H2SO4 बराबर, यहां पर मैंने कहा इतने मोल ऑफ सल्फर एटम्स। अब आपको सल्फर एटम्स के बारे में बताना है भाई। और साथ ही साथ अगर मैं 1 mole of H2SO4 molecules लेता हूं तो मेरे पास कितने मोल होंगे, किसके, ऑक्सीजन एटम के। तो कृपया करके ये आपको एटोमिसिटी समझा देगा अगर आपने छोटा सा बेसिक न्यूमेरिकल या बेसिक जो है रिलेशन आ गया तो। तो ये करके देखना है आपको भाई, ये आपके लिए क्या रहेगा, होमवर्क रहेगा, ठीक है। आगे देखिए, आगे देखिए बेटा, अब हम बढ़ते हैं थोड़ा सा आगे अगले क्वेश्चंस की तरफ। ये क्वेश्चन भी आईआईटी जेईई 2006 में आया हुआ है। ऐसा नहीं होगा कि हम कुछ पढ़ाएं और वो क्वेश्चन ना आए, ठीक है भाई, be focus on that please. जरा देखिए, how many moles of magnesium phosphate, इसने बोला है how many moles of magnesium phosphate Mg3PO2, आपको पूरा का पूरा दिया हुआ है कंपाउंड का नाम, formula, with contains 0.025 mole of oxygen atom. ये इसने बोला है भाई कि 0.025 मोल ऑफ ऑक्सीजन एटम के लिए कितने मोल्स आपको मैग्नीशियम फॉस्फेट की जरूरत पड़ेगी। तो जरा देखो भाई, यहां पर मैंने देखा, क्या देखा जरा देखो तो, जब मैं ये लिखता हूं Mg3PO4 का होल ट्वाइस, आप समझिए कि मुझे ऑक्सीजन का और इस पूरे मॉलिक्यूल का रिलेशन देखना है। मुझे आप ये बताओ कि अगर मैं इसका एक पूरा मॉलिक्यूल लूं तो उसके अंदर कितने ऑक्सीजन एटम होंगे? आप कहोगे सर 4 टू जा 8 ऑक्सीजन एटम होंगे। बिल्कुल सही बात है। एटॉमिसिटी ऑफ ऑक्सीजन क्या है? आप कहोगे सर 8 है। तो रिलेशन क्या बनेगा आपका, मोल में बताना है, मोल में आप कहोगे 1 मोल, 1 मोल या कह लीजिएगा 8 मोल, उल्टा करते हैं, 8 mole of oxygen atom present in, present in डैश कितने भाई? Present in one mole of magnesium phosphate Mg3PO4 का होल ट्वाइस। बड़ा सिंपल रिलेशन है ये, अगर आपने बना लिया। अब जरा देखो, मैंने आपको क्या सिखाया कि भाई ये जो आपके पास लाइन है ना, ये वाली लाइन, ये पूरी की पूरी एक मैथमेटिकल इक्वेशन है। अगर आप इस वाले नंबर को, जैसे आपने नाइन्थ में पढ़ा होगा कि x बराबर y, अगर इस वाले नंबर को मैं इधर ले जाऊं या मैं उस वाले नंबर को इधर ले जाऊं तो मैं ऐसे लिख सकता हूं ना x by y equals to one. Same to same हमें क्या करना है कि भाई ये वाला जो, जो भी नंबर है एट, आप इसकी क्रॉस मल्टीप्लाई करके उधर ले जाओ और फिर बताओ यहां पर क्या बचेगा। आपको लगेगा सर अगर ये उधर चला गया ना तो यहां पर बचेगा वन, तो यहां पर क्या लिखेंगे आप, one mole, one mole of oxygen atom. अब आपको समझ में आ रहा है धीरे धीरे, one mole of oxygen atom present in, present in, जब यहां पर जाएगा तो ये one by eight mole of M G three P O four का होल ट्वाइस, ऐसे आप लिखेंगे, राइट। अब जरा देखो, जैसे आप वन बाय मोल कर लोगे, अब आप मुझे बताओ अगर मैं लेफ्ट हैंड साइड में मल्टीप्लाई कर दूं 0.25 मोल, क्योंकि मेरे पास ऑक्सीजन के मोल कितने दे रखे हैं, आप कहोगे 0.25। देख लो ध्यान से कि जो गिवन मोल है, ये भाई जो गिवन मोल है किसके, O2 के, वो कितने हैं, आप कहोगे 0.2, सॉरी ऑक्सीजन के, O2 नहीं है, ऑक्सीजन एटम की बात चल रही है, तो हम कहेंगे 0.25। तो बेटा एक बात बताओ यार, अगर ये 0.25 है तो मैं ऐसा कर सकता हूं क्या कि मैं अगर मल्टीप्लाई दोनों साइड 0.25 से कर दूं, क्या बोला मैंने, दोनों साइड 0.25 से मल्टीप्लाई कर दूं तो क्या कुछ होगा? मैथ्स में कभी आपने देखा है ऐसा होता हुआ कि किसी भी मैथमेटिकल इक्वेशन में जितने से मल्टीप्लाई मैं लेफ्ट हैंड साइड से करूंगा उतने से मल्टीप्लाई मैं राइट हैंड साइड से करूंगा तो कोई फर्क तो पड़ेगा नहीं, ये इक्वेशन तो बैलेंस रहेगी, तो मुझे ऐसे ही करना पड़ेगा। मैंने क्या काम किया कि 0.25 से दोनों साइड मल्टीप्लाई कर दिया, तो मुझे पता लग गया कि 0.25 इंटू में 1 मोल, क्योंकि 1 पहले से था, मोल ऑफ ऑक्सीजन एटम जो है वो प्रेजेंट कहां पर होंगे, 0.25 बाय 8 मल्टीप्लाई कर दिया हमने, mole of, mole of magnesium Mg3PO4 का होल ट्वाइस। तो आपके पास 0.25 को सॉल्व कर लेंगे आप, आसानी से आपके पास आंसर आ जाएगा। कैसे आएगा जरा देखिए, कैसे आएगा जरा देखिए। आपको आइडिया लग जाएगा कि अगर मैं ऊपर 25 कर दूं और 8 कर दूं तो नीचे कितना आ जाए, 10 की पावर माइनस के 2 में आएगा। और आपको आइडिया लग जाएगा कि 3 8 3 जा 24 होते हैं, और फिर उसके बाद थोड़ा चलेगा 3 पॉइंट समथिंग और 10 की पावर माइनस टू। आंसर बताइए कौन सा होगा, जल्दी से बोलिए फुल स्पीड के साथ कौन सा होगा, बोलो बोलो। आप कहोगे सर ऑप्शन नंबर बी।
तो मेरी महासेना, ये क्वेश्चन इतना खतरनाक नहीं था जितना आपको लग रहा था। बड़ा सिंपल है, अगर आपको एटॉमिसिटी पता है, मोल के छोटे छोटे फॉर्मूले पता है, ठीक है, तो आप ऐसे फॉर्मूले ऐसे क्वेश्चन आसानी से कर लेंगे। लेकिन प्लीज मेरा आप लोगों से एक रिक्वेस्ट भी है, एक अनुरोध भी है, अपने आप को डरपोक मत बनाना, अपने आप को यह मत सोचना कि सर आईआईटी बहुत टफ है, हमसे हो पाएगा कि नहीं हो पाएगा। मैं ना उस मूड से नहीं आया हूं कि आपको बहुत इजी इजी पढ़ा के निकल के चला जाऊं। अभी शुरुआत है, मैं जानता हूं, लेकिन मैं ये चाहता हूं कि जितना आपको पढ़ाओ, पढ़ाने के बाद आप धरती पे कोई भी मॉड्यूल हो, धरती पे कोई भी किताब हो, उसके क्वेश्चन आपसे लगे, ठीक है। तो प्लीज ये आपको ध्यान रखना पड़ेगा। धीरे धीरे सीख रहे हैं, सीखते सीखते आप अपनी नोटबुक में क्वेश्चन लिखते जाइए और प्रैक्टिस करते जाइए, ठीक है भाई। चलो फिर अब देखिए भाई, एक और क्वेश्चन आता हुआ, और इस क्वेश्चन में क्या कह रहा है ये, ये कह रहा है which has maximum number of oxygen atoms. महासेना, बहुत ही आसान क्वेश्चन है, कर दीजिए फटाफट फुल स्पीड के साथ। क्या बोला इसने ऑप्शन नंबर वन में? सर वन ग्राम ऑफ ऑक्सीजन। ओहो, अगर आपको थोड़ा ध्यान हो कि मुझे एक बात का पता है भाई, मुझे एक बात का पता है कि मोल का फॉर्मूला मैंने पढ़ा था, गिवन मास अपॉन में या तो एटॉमिक मास था या गिवन मास अपॉन में मॉलिक्यूलर मास था। अगर एटम होगा तो एटॉमिक मास, मॉलिक्यूल होगा तो मॉलिक्यूलर मास। और यदि मैं कहूं कि मुझे अगर नंबर ऑफ पार्टिकल निकालने हो तो मैं नंबर ऑफ पार्टिकल अपॉन में एन ए ये वाला यूज करता था, आपको याद होगी ये बात। तो हां जरा देखो, अगर आप ध्यान से देखोगे, मुझे पता है कि मोल और number of particle directly proportional है, यानी जिसके मोल ज्यादा होंगे उसके पार्टिकल भी ज्यादा होंगे और जिसके मोल कम होंगे उसके पार्टिकल भी कम होंगे। तो जरा देखिए, सबसे पहले इसने क्या कहा गया है कि मेरे पास ऑक्सीजन का एक ग्राम है, इसके अंदर आप ऑक्सीजन के एटम निकालिए। तो जरा देखो, सिंपल ही है, आप ये वाला वेट वाला फॉर्मूला उठाओ, ये नंबर ऑफ पार्टिकल वाला फॉर्मूला उठाओ, दोनों को बराबर कर दो। तो हमने लिखा गिवन मास अपॉन में एटॉमिक मास बराबर number of oxygen atom divide by Na. तो यहां पर आप देखोगे कि जो एन होगा ना हमारे पास, यानी नंबर ऑफ पार्टिकल, वो होगा वन बाय सिक्सटीन, क्योंकि ग्राम एटॉमिक मास हमारे पास कितना होगा बेटा ऑक्सीजन का सिक्सटीन, और आप क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो एन ए, इतने ऑक्सीजन एटम थे। अब जरा देखो, ये मैंने लिखा ऑप्शन नंबर ए के लिए। अब मैं बात करूंगा ऑप्शन नंबर बी के लिए। बी ऑप्शन में क्या दिया है? बी में कहा है कि one gram of oxygen, one gram of O two. तो जरा देखिए, अगर मैं मॉलिक्यूल निकालता हूं ऑक्सीजन के, तो मुझे पता है नंबर ऑफ O two किसके बराबर होंगे, सेम इसी फॉर्मूले से वगैरह आ जाए, आप कहोगे given mass of O two divide by molar mass of O two और इनटू में एन ए रख देना। गिवन मास ऑफ O2 कितना है वन, तो आपके पास क्या आएगा, मोलिकुलर मास ऑफ O2 कितना आएगा, 32, और इनटू में Na। ध्यान से देखो, गलती हो सकती है। इसने हमने जो निकाले हैं ना वो N यानी नंबर ऑफ O2 निकाले हैं, पूछा क्या है, ऑक्सीजन एटम्स। तो हम लोग ये जानते हैं कि O2 के अंदर ऑक्सीजन एटम की जो एटॉमिसिटी वो कितनी है। आप कहोगे सर 2 एटम है, तो अगर मुझे ऑक्सीजन एटम निकालने हो तो मैं ये कहूँगा ना भाई, मैं ये कहूँगा ना बेटा कि 1 mole of O2 contains 2 mole of oxygen atom. तो आप देखोगे सर ये बात तो सही है, अगर मेरे पास वन बाय थर्टी टू इंटू में Na molecule हो ऑक्सीजन एटम मॉलिक्यूल के, तो मैं यहां पर मल्टीप्लाई कर दूंगा, तो वन बाय थर्टी टू इंटू में 1 मेरे पास क्या है, मोल ऑफ O2 बराबर, जितने से मल्टीप्लाई लेफ्ट हैंड साइड से करी उतने से ही राइट में भी करूंगा, तो 2 इंटू में वन बाय थर्टी टू, ठीक है भाई, मोल ऑफ ऑक्सीजन एटम। ध्यान से देखिए ये कट जाएगा, किसके बराबर आएगा, one by sixteen mole of oxygen atom. थोड़ा याद आया जरा देखो एक चीज, यहां पर भी जो मोल आए थे ऑप्शन नंबर एक में वन बाय सिक्सटीन इंटू में एन ए, सॉरी मोल आ गए, मोल आए अभी ऑक्सीजन के। अगर मुझे नंबर ऑफ पार्टिकल निकालने हो तो आपके पास फॉर्मूला क्या होगा कि मोल, तो नंबर ऑफ पार्टिकल बराबर होते हैं मोल इंटू में एन ए। ऑक्सीजन के हमारे पास मोल आए हैं कितने, वन बाय सिक्सटीन, एन ए की मल्टीप्लाई करोगे तो आपको लग जाएगा कि भाई यहां पर ऑक्सीजन एटम की बात कर रहा हूं मैं बेटा, 4 ऑक्सीजन एटम की बात कर रहा हूं बेटा मैं, मैं तो बी ऑप्शन के लिए भी जो नंबर ऑफ एटम्स आएंगे ऑक्सीजन के वो वन बाय सिक्सटीन इंटू में एन ए आएंगे। पहले भी वन बाय सिक्सटीन इंटू में एन ए आए थे। अब आप 1 ग्राम ऑफ ओ थ्री की अगर बात करेंगे ना, 1 ग्राम ऑफ ओ थ्री यानी ऑप्शन नंबर सी की बात करेंगे तो आपको दिखेगा कि 1 ग्राम ऑफ ओ थ्री का मतलब क्या हुआ कि पहले आप इसके मोल निकालो ऑक्सीजन के, ओजोन के, तो आप निकालोगे कैसे भाई, इसके मोल बराबर होंगे given mass divide by molar mass. Given mass 1 है, मोलर मास जब आप कैलकुलेट करोगे तो 48 आएगा, आएगा कि नहीं? आप कहोगे यस सर। अब जरा देखो, मैं एक बात जानता हूं, मुझे पता है कि एक मोल ओ थ्री कंटेन्स, क्योंकि एक के अंदर कितने ऑक्सीजन एटम होंगे, आप कहोगे सर 3, तो मैं कहूंगा कि 3 oxygen atoms, three, 3 mole of oxygen atoms. अब जरा देखो ये इक्वेशन बनी हो मैथमेटिकल इक्वेशन, मेरे पास वन बाय फोर्टी एट मोल है ओ थ्री के, अगर मैं वन बाय फोर्टी एट को डिवाइड मल्टीप्लाई कर दूं लेफ्ट हैंड साइड में तो मेरे पास कितना आएगा, वन बाय फोर्टी एट mole of O three बराबर किसके आएगा, थ्री इंटू में one by forty eight mole of oxygen atom. तो यहां पर यह बात क्लियर हो जाएगी कि जब आप इससे कैंसिल आउट करोगे तो यह होगा one by sixteen, one by sixteen mole of oxygen atom. अरे नालायको, यहां से पर ध्यान से देखो कि मोल आए ऑक्सीजन एटम के। अब आप क्या निकालोगे, अब आप निकालोगे नंबर ऑफ पार्टिकल। तो नंबर ऑफ पार्टिकल का फॉर्मूला क्या है कि मोल इंटू में एनए, ये आपने ध्यान देखा होगा। मोल किसके बराबर आए, वन बाय सिक्सटीन इंटू में एनए करोगे तो हमने एक बात पाई कि सर ऑप्शन नंबर ए में वन बाय सिक्सटीन इंटू में एनए, ऑप्शन नंबर बी में वन बाय सिक्सटीन इंटू में एनए, ऑप्शन नंबर सी, सी में भी वन बाय सिक्सटीन इंटू में एनए। तो यहां से यह बात क्लियर हो गई ना कि all have same number of oxygen atom, right और रॉन्ग। तो आप कहोगे सर बिल्कुल सही है, ऑप्शन नंबर डी को ही टिक करना है और तभी हमारे पूरे मार्क्स आएंगे। ठीक है भाई, चलिए अब बढ़ते हैं थोड़ा सा आगे। जल्दी से नोट करिए इस क्वेश्चन को फुल स्पीड के साथ। अगर आपको लगे कि स्पीड ज्यादा है तो स्लो कर लेना, स्पीड कम है तो फास्ट कर लेना। ठीक है, इसको रोक कर जल्दी से नोट करिए भाई। आगे बढ़ते हैं भाई अगले क्वेश्चन की तरफ। अगले क्वेश्चन में इसने क्या कहा है, इसने कहा है the number of oxygen atoms in 4.4 gram of CO2। पहला काम क्या होगा हमारे पास, हम CO2 के मोल निकालेंगे। दूसरा काम क्या होगा, CO2 की एटॉमिसिटी देखेंगे और जानेंगे कि एक CO2 में कितने ऑक्सीजन एटम होते हैं भाई। अगर इतनी बात पता लग गई तो क्वेश्चन हो गया एक मिनट के अंदर। तो कैसे जरा देखो, मुझे ये बात पता है, मुझे ये बात पता है कि गिवन मास दिया है किसका, CO2 का। ठीक है भाई, गिवन मास दिया है किसका, CO2 का, और जो दे रखा है 4.4 gram. Molar mass of CO2 मैं ये बात जानता हूं, मोलर मास ऑफ CO2 मैं ये बात जानता हूं। तो जरा देखिए भाई, यहां पर मेरे पास कितना आएगा, 44 ग्राम पर मोल होता है, ये बात आपने पढ़ा होगी। अब जब इसकी मैं मोल निकालूंगा तो मोल का फॉर्मूला क्या होगा, given mass divide by molar mass, given mass divide by molar mass. तो जरा देखिए भाई, अब मैं आपको एक कहानी बताता हूं। 4.4 डिवाइड बाय 44 सॉल्व करोगे तो कितना आएगा, आप कहोगे सर 0.1, इतने मोल थे मेरे पास CO2 के। और जरा अब CO2 की फोटो देखते हैं बेटा, CO2 कैसे लिखा मैंने, ऐसे। क्या है यहां पर कि सर यहां पर एक CO2 में दो O2 है। एटोमिसिटी वाला प्रिंसिपल कहता है इसके एक मॉलिक्यूल में दो मॉलिक्यूल O2 के होंगे, या फिर, या फिर एक मोल CO2 में दो मोल O2 के होंगे। तो चलो रिलेशन बनाते हैं पहले मैथमेटिकल इक्वेशन। तो मैंने क्या करा कि one mole of CO2 contain 2 mole of oxygen atom. Please समझने की कोशिश करिएगा, बड़ा सिंपल सिंपल, अगर आपने ये लाइन समझ ली तो। अब मेरे पास CO2 के कितने मोल हैं? 0.1, तो मैं 1 की मल्टीप्लाई किससे करूंगा? 0.1 से। लेकिन मुझे यह भी ध्यान रखना है कि जितने की मल्टीप्लाई लेफ्ट हैंड साइड से करूंगा उतने में ही राइट हैंड साइड से भी करनी पड़ेगी। तो क्या आएगा मेरे पास? आएगा 0.1 mole of CO2 contain 0.2 mole of oxygen atom. तो जरा देखिए, क्या ऑक्सीजन एटम के आपके पास मोल आ गए? आप कहोगे सर बिल्कुल आ गए, हमारे पास आ गए। अब हम क्या निकालेंगे? नंबर ऑफ पार्टिकल्स। आप लोग जानते हैं, we know that, मैं भी जानता हूं। क्या जानते हैं हम लोग कि सर नंबर ऑफ पार्टिकल बराबर होता है मोल्स इनटू में एनए, मोल्स इनटू में एनए। अब जरा देखो, आप जब वैल्यू रखोगे मोल की 0.2, एनए की वैल्यू होगी zero six point zero two into ten की पावर 23। आप मल्टीप्लाई करके देखो क्या आएगा, बोलो बोलो कितना आएगा भाई? 6, इसको ऑलमोस्ट 6 मान लीजिएगा, है ना, 6 टू जा 12, तो 1.2 ऐसे आएगा, 1.204 इंटू में 10 की पावर 23। देखो कौन सा ऑप्शन मैच होता है यहां पर। आप कहोगे sir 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 correct answer आएगा ऑप्शन नंबर डी, ये वाला ऑप्शन आएगा बेटा, ये 1.2 इंटू टेन की पावर 23, यही करेक्ट आंसर है और इसी को टिक करके हमें आगे बढ़ना है। चलिए अब बढ़ते हैं थोड़ा सा आगे अगले क्वेश्चन की तरफ। क्या कह रहा है ये? ये कह रहा है कि भाई calculate the number of oxygen atoms in 147 gram of H3PO4। अब इसने सेम पहले जैसा ही क्वेश्चन है, सेम आपको क्या कर रहा है, इसके वेट से इसके मोल निकालने हैं, इसके मोल निकल जाएंगे तो एटोमिसिटी वाला प्रिंसिपल यूज करेंगे और ऑक्सीजन के मोल निकाल लेंगे। जब ऑक्सीजन के मोल आ ही जाएंगे तो बेसिक फॉर्मूला लगाएंगे ना, नंबर ऑफ पार्टिकल भी आ जाएंगे। तो क्या करोगे आप लोग, जरा देखो, इधर देखो, इधर इधर देखो रे, इधर लिखा है कि weight of, weight of H3PO4 दिया है 147, राइट, और आपको इसके मोल कैलकुलेट करने हैं। तो मोल कैलकुलेट करोगे तो आपको molar mass of H3PO4 की आवश्यकता भी पड़ेगी। तो जरा देखो, मैं जब इसका मोलर मास कैलकुलेट करूंगा नालायक को, तो आएगा मेरे पास 3 इंटू में हाइड्रोजन, 1 इंटू में फॉस्फोरस, प्लस 4 इंटू में ऑक्सीजन। अब वैल्यू पुट करनी है, हाइड्रोजन का एटॉमिक मास कितना है 1, तो यहां पर 1 पुट कर देंगे। फॉस्फोरस का एटॉमिक मास कितना होगा बेटा, तो आप कहोगे सर 31, तो आप 31 पुट कर देंगे। और प्लस हाइड्रो ऑक्सीजन का कितना होगा 16, तो यहां पर 16 पुट कर देंगे और सॉल्व करके आएगा 98 ग्राम पर मोल। क्या आएगा? ग्राम पर मोल। तो जरा देखिए भाई, हमारे पास मोलर मास आ चुका है किसका, H3PO4 का। मोल निकालते हैं सबसे पहले। मोल का फॉर्मूला क्या है, गिवन मास अपॉन में क्या रखूं, एटॉमिक मास है मॉलिक्यूलर मास। आप कहोगे सर ये मॉलिक्यूल है, ये कंपाउंड है, यहां पर एटॉमिक मास से काम नहीं चलेगा। क्या करना है हमें यहां पर, हम यहां पर मोलर मास रखेंगे, बराबर किसके आएगा, बोलो बोलो। आप कहोगे सर आप 147 डिवाइड बाय 98 करोगे, सॉल्व करने पर यह जब आएगा तो 1.5 के बराबर आएगा सर। इतने मोल थे हमारे पास H3PO4 के। अब जरा देखो, जब तुम्हें यह बात पता लग गई है कि H3PO4 के इतने मोल हैं, तो मुझे एक बात बताओ यार, H3PO4 को देखते हुए आपको क्या लगता है कि इसके एक मॉलिक्यूल के अंदर कितने ऑक्सीजन एटम है? आप कहोगे सर 4 ऑक्सीजन एटम है। आप मुझे बताओ कि जैसे नंबर ऑफ एटम्स का रिलेशन मोल से होता है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, क्या हम यहां पर कह सकते हैं कि इसके एक मोल के अंदर 4 मोल ऑक्सीजन एटम होंगे? आप कहोगे सर बिल्कुल सही, मैथमेटिकल रिलेशन तो यही बनेगा। तो हम बनाएंगे, क्या लिखा हमने, 1 mole of H3PO4 contain 4 mole of oxygen atom. ये बिल्कुल सिंपल था, ये बिल्कुल सिंपल था। अब जरा देखो भाई, मेरे पास कितने मोल है H3PO4 के, 1.5। तो क्यों ना ऐसा करें कि भाई इधर से मल्टीप्लाई कर दें, बोलो बोलो। आपको कि सर बिल्कुल ठीक है। तो जरा देखो, इधर देखो, इधर मेरे पास 1.5 इंटू में 1 मोल ऑफ H3PO4, उधर कितना से मल्टीप्लाई करूंगा, अरे नलायक है, Mathematics है, लगाओ इसको, क्या आएगा 1.5 इंटू में 4 mole of oxygen atom. Multiply आपकी खतरनाक है ही है, ये तो बात पता ही है। ये बात तो कल बेटा जी आज तक चैनल पे भी आई थी और दैनिक जागरण अखबार में भी आई थी कि Mathematics तुम्हारी ठीक ठाक है। तो इधर देखो, मल्टीप्लाई करते ही आएगा आंसर क्या, 6 मोल ऑफ ऑक्सीजन एटम। अब मुझे नंबर ऑफ पार्टिकल निकालने हो इस ऑक्सीजन के, याद करो मोल को और न-, मोल में और नंबर ऑफ पार्टिकल में क्या रिलेशन है, आप क्या जानते हो भाई, जल्दी से दीजिए आंसर। आप कहोगे सर वी नो दैट, सबसे पहले तो आप अंग्रेजी लिखेंगे, वी नो दैट मोल बराबर नंबर ऑफ पार्टिकल अपॉन में एन ए, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए सर स्टाइल के साथ, तो एन किसके बराबर आएगा, मोल इंटू में एन ए। सर मोल मेरे पास 6 है, ठीक है, एन ए की वैल्यू कितनी हो जाएगी सर, 6.02 इंटू टेन की पावर 23। मल्टीप्लाई करनी है, कितनी होगी बोलो बोलो। आप कहोगे सर 3.60, 3.612 इंटू टेन की पावर 24। याद नहीं कर गया था मेरे को याद है, सिक्स टू जा ट्वेल्व, जय रख दीजो यहां पे, सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स, जय रख दीजो यहां पे, और एक पावर बढ़ा देना क्योंकि 36 हम डेसिमल लिखेंगे पॉइंट के बाद, तो 24 हो जाएगा। बात समझ में आई? हाँ।
इधर। तो ये बड़ा सिंपल क्वेश्चन था, ये बिल्कुल बेसिक तरीके थे कि अगर आपको सिंपली मोल्स के क्वेश्चन आते होंगे, मोल्स के फॉर्मूले पता होंगे, एटॉमिसिटी के बारे में थोड़ी सी नॉलेज होगी, तो आप इस टाइप के सारे क्वेश्चन कर लोगे। बात समझ में आई? सारे क्वेश्चन कर लोगे। चलो भाई आगे बढ़ते हैं। अगर ये सॉल्व कर लिया हो आपने, आपको ये समझ में आ गया हो कि कैसे मैंने क्वेश्चन किया, तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। फिजिकल Chemistry में जो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है ना, वो ये है कि आप जितनी ज्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना फिजिकल Chemistry आपकी अच्छी होती है। आप ऐसा नहीं कर सकते कि आपने ऊपर से याद कर लिया फिर ऐसे ओम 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 ओम, ओ सारी नॉलेज आ गई, फिर दो बार ऐसे बुक मारोगे, ऐसे कभी फिजिकल Chemistry नहीं आती। क्योंकि आप लोगों को याद होगा कि सारे सब्जेक्ट को पढ़ के याद करके आप कुछ सीख सकते हो, बट जब हम मैथ्स की बात करते थे उस जमाने में, जब आप मैथ्स पढ़ रहे होते थे या अभी भी आप मैथ्स पढ़ते हो, कि मैथ्स के पेपर से पहले आप प्रैक्टिस बहुत ज्यादा करते हो, लेकिन मैथ्स के पेपर से पहले आप कोई भी क्वेश्चन, कोई भी सम, कोई भी थ्योरम रट के नहीं जाते। बात समझ में आई? अगर रट के जाते होंगे बेटा तो तुम धरती के प्राणी नहीं हो, तुम कहीं और से आए हो, ठीक है भाई, तुम यहां भी मत बैठो। लेकिन हां, ये बात हम जानते हैं कि मैथ्स के लिए हम कभी रट के नहीं जाते, बिल्कुल फ्री माइंड होके जाते हैं। क्यों? क्योंकि मैथ में हम चीज सीखते हैं, मैथ में हम चीजें को इस तरह से करते हैं कि भाई वहां पर लोड ही नहीं होती कुछ याद करने की, वो चीज हमने सीख ली और सीखा हुआ कभी इंसान भूलता नहीं है। तो आप लोग ये बात जानते हो कि फिजिकल Chemistry में भी सेम कुछ अजम्पशन के साथ कहीं ना कहीं मैथमेटिकल का बहुत बड़ा रोल है। अगर आप इन क्वेश्चंस को लगाएंगे, बार बार प्रैक्टिस करेंगे, तभी फिजिकल Chemistry आपको अच्छे से आएगी। अदरवाइज कोई भी थ्योरी पढ़ लो, किसी के भी नोट्स पढ़ लो, चाहे आपका बेटा जी कहीं का भी टॉपर हो उसके भी नोट्स पढ़ लो, तब भी रैंक नहीं आएगी। रैंक आने के लिए सिर्फ एक ही काम कर सकते हो आप, सेल्फ हार्डवर्क, बस और कुछ नहीं। और उसका कोई दूसरा ऑप्शन भी नहीं होता है, कोई सब्स्टिट्यूएंट नहीं है हार्डवर्क करने का और प्रैक्टिस करने का। तो प्लीज कीप हार्ड वर्किंग। अगला क्वेश्चन तुम्हारे सामने आया है, इसने बोला है calculate the weight of carbon. जैसे मैंने नंबर ऑफ पार्टिकल करवाए थे कि भाई कुछ सब्सटेंस दिया है, उसका कोई अमाउंट दिया है ग्राम में, आप नंबर ऑफ पार्टिकल कैलकुलेट कर रहे थे। अब आपको क्या काम करना है कि भाई 150 ग्राम यानी कोई सब्सटेंस दे रखा है जो ग्राम में दिया है, उसके अंदर जो प्रेजेंट एटम होंगे उनको ग्राम में निकालना है। थोड़ा सा सिमिलर क्वेश्चन ही है। तो जरा देखो, calcium, calculate the weight of carbon, calcium and oxygen in 150 gram of calcium carbonate. ये मैं आपको बात बता रहा हूं। अब आप एक बात बताओ भाई, सबसे पहले मैं आपको एक बात बताना चाहूंगा कि CaCO3 के मोल पता होंगे तभी आपको एटॉमिसिटी की हेल्प से बाकी के मोल पता लग पाएंगे। तो मुझे एक बात का पता है कि अगर मैं फॉर्मूला निकालना चाहता हूं तो मैं जानता हूं कि वेट ऑफ CaCO3 given है क्वेश्चन के अंदर कितना, 150 ग्राम। अगर मैं इसका मोलर मास कैलकुलेट करना चाहूं तो मैं जानता हूं कि 1 इंटू में कैल्शियम प्लस 1 इंटू में कार्बन प्लस के 3 इंटू में ऑक्सीजन, यही वैल्यू रखनी पड़ेगी। कैल्शियम का एटॉमिक मास 40 होता है तो यहां पर आप 40 रखेंगे। कार्बन का बेटा जी 12 होता है तो आप यहां पर 12 रखेंगे, और यहां पर ऑक्सीजन का 16 होता है तो आप 16 रखेंगे।
सॉल्व करने के बाद यह आएगा आपके पास 100 ग्राम पर मोल। अब जरा देखिए, वेट आ गया है, मोलर मास आ गया है, क्या आ गया है? वेट आ गया है, मोलर मास आ गया है। तो आप लोग क्या करोगे, जरा देखो इधर, इधर देखो इधर, कि सर मोल का फॉर्मूला तो ये था, नीचे ही कर देते हैं, मोल का फॉर्मूला तो ये था, गिवन मास अपॉन में मोलर मास। क्या बोला मैंने? गिवन मास अपॉन में मोलर मास। तो जरा देखिए, जरा देखिए बेटा, यहां से मोल कैलकुलेट करते हुए मेरे पास आएगा 150 डिवाइड बाय 100, सॉल्व करने पर 1.5 मोल ऑफ CaCO3। कितना आया? CaCO3। तो जरा देखिए, आप मुझे एक बात बताओ बेटा, जो कैल्शियम कार्बोनेट है, इधर देखो इधर कैल्शियम कार्बोनेट है, इसके अंदर आप लोगों को ऑक्सीजन के कितने मोल नजर आ रहे हैं? अगर मैं इसका एक मोल लूं तो आप लोग क्या कहोगे? सर 3 मोल। कार्बन के कितने होंगे? 1 मोल। कैल्शियम के कितने होंगे? 1 मोल। तो यहां से हम रिलेशन बनाएंगे कैसे भाई? पहला पॉइंट, ठीक है भाई, पहला पॉइंट क्या है कि 1 mole of CaCO3 contain 1 mole of calcium, right. ध्यान से देखिए, अगर मैं एक मोल लेता हूं तो एक मोल कैल्शियम होता है, लेकिन मेरे पास कैल्शियम कार्बोनेट का 1.5 मोल है, तो मुझे 1.5 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो 1.5 इंटू में 1, ठीक है भाई, इतने मोल होने के बाद 1 इंटू में mole of CaCO3 contain 1 into में 1.5 मोल ऑफ कैल्शियम एटम। तो यहां से क्या हुआ, यहां से क्या हुआ, कैल्शियम के मोल मुझे पता लग गए, एटॉमिक मास मुझे पता है 40 है, वेट अगर मैं निकालना चाहूं तो मेरे पास फॉर्मूला क्या होगा, मोल बराबर गिवन मास अपॉन में gram atomic mass, cross multiply करोगे वेट बराबर किसके आएगा, मोल इंटू एटॉमिक मास। मोल हमारे पास 1.5 है, एटॉमिक मास 40 है, सॉल्व करोगे तो 60 ग्राम तो आ ही जाएगा, हाँ या ना? आप कहोगे सर ठीक है, समझ गए इतनी बात। चलो दूसरा पार्ट देखते हैं भाई। दूसरे पार्ट में क्या देखोगे, इधर देखो, इधर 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 इधर, इस वाले पेन से हम दूसरा पार्ट देखो भाई। फिर से हमें जब मान लीजिए कार्बन का निकालना है, किसका निकालना है, कार्बन का निकालना है, तो आप लोग क्या करोगे भाई, 1 मोल इस मॉलिक्यूल के अंदर कार्बन की एटॉमिसिटी देखो, तो आपने देखा कि 1 mole of CaCO3 contain 1 mole of carbon atom, right. तो जरा देखो मेरे पास कितने CaCO3 के, आप कहोगे सर 1.5, तो 1.5 से मल्टीप्लाई लेफ्ट हैंड साइड में करूंगा और 1.5 की मल्टीप्लाई मैं राइट हैंड साइड में करूंगा, तो क्या आएगा जरा देखो इधर कि सर 1.5 Mole of CaCO3 contains 1.5 mole of carbon atom. अब मोल को अगर मास में कन्वर्ट करना हो, ठीक है भाई, तो क्या फॉर्मूला होगा जल्दी से बताइए, क्या फॉर्मूला होगा कि से मोल इंटू में आप मल्टीप्लाई कर देना एटॉमिक मास से, अगर वो एलिमेंट है तो। तो मैंने देखा भाई 1.5 इंटू में 12, सॉल्व करेंगे तो कितना आएगा, 18 ग्राम उसके अंदर कार्बन था। क्या है उसके अंदर, 18 ग्राम कार्बन। इस तरीके से आपको भाई वेट भी निकाल दिया। चलो आगे देखते हैं मेरे बच्चों, आगे देखते हैं। आगे हमें एक और रह रहा है जिसका नाम है ऑक्सीजन। किसका है? ऑक्सीजन। तो जरा देखो, अगर मैं ये फॉर्मूला लिखता हूं CaCO3, mathematical relation क्या बनता है कि एक CaCO3 में थ्री O है, थ्री ऑक्सीजन है। तो आप लोग क्या करेंगे इसके लिए, बोलो बोलो, आप कहोगे सर कि one mole, one mole of CaCO3, one mole of CaCO3 contains कितना, कि sir three mole, three mole of oxygen atom. ये बात हमें समझ में आ गई। तो मुझे बताओ कि CaCO3 के कितने मोल थे क्वेश्चन में जो हमने कैलकुलेट करे थे, इधर देख के बताओ। आप कहोगे सर 1.5, तो ठीक है भाई, जब हमारे पास 1.5 है तो हमें इधर 1.5 बनाना है। कैसे बनेगा 1.5? जब आप 1.5 की मल्टीप्लाई 1 से करोगे तो 1.5 ही बनेगा ना, और उतने से मल्टीप्लाई आपको राइट हैंड साइड में भी करनी है, जो बनेगा वो देख लेंगे। तो मेरे पास आया क्या कि 1.5 मोल ऑफ CaCO3 बराबर 3 इंटू में 1.5 मोल ऑफ ऑक्सीजन एटम, और इस तरीके से आपके पास ऑक्सीजन के मोल आ गए। और जैसे आप ऑक्सीजन के मोल कैलकुलेट कर लोगे ना, इधर देखो ऑक्सीजन के मोल कैलकुलेट कर लोगे तो आप लोग क्या करोगे भाई, वेट कैलकुलेट करने के लिए वेट बराबर होगा, अ, मोल इंटू में एटॉमिक मास, जो कि ऑक्सीजन का दिया है। तो भाई हमारे पास 3 की मल्टीप्लाई करोगे तो 4.5 इंटू में 16, ये सॉल्व करना है। और हम लोग जानते हैं कि 16 5 या कितने होते हैं, 80, तो यहां पर 0 लिखेंगे, 8 कैरी कर लेंगे। फिर हमारे पास 16 4 जा कितने होते हैं बेटा, तो आप कहोगे सर 16 4 जा तो हमने पढ़े 64, तो 64 में जब 8 जोड़ोगे तो कितना हो जाएगा, आप कहोगे 72, तो यहां पर 72 जोड़ देना। अब एक पॉइंट लगाना है तो यहां पर पॉइंट लगा देना, तो 72 ग्राम हो जाएगा बेटा जी वेट। कितना हो गया, 72 ग्राम। तो इस तरीके से हम लोग जो हैं मोल के क्वेश्चन करते हैं, ग्राम से ग्राम निकालते हैं, ग्राम से नंबर ऑफ पार्टिकल निकालते हैं, सब ऐसे ही करते रहते हैं। ठीक है भाई, आगे बढ़िए। आगे हमारे पास फिर से एक क्वेश्चन आ गया रे। क्या बोला इसने, इसने बोला find the number of atoms present in 0.016 gram of methane. Number of atom, atomicity और मोल कॉन्सेप्ट का कंबाइंड वो है ये। ठीक है भाई, चलो जरा देखो, इधर देखो, इधर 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 देख, इधर देख, इधर इधर देखो, find the number of atoms present in 0.016 gram of methane. तो यहां पर जो वेट है मीथेन का यानी सी एच फोर का, वो दे रखा है zero point zero one six, zero one six gram. Molar mass अगर आप कैलकुलेट करना चाहें, अगर थोड़ी सी मेहनत करें तो आप कर लेना, 16 ग्राम पर मोल आएगा। तो यहां से पार्टी मोल कैसे निकालेंगे? मोल का फॉर्मूला क्या होगा? गिवन मास अपॉन में मोलर मास बराबर कितने होंगे? आपको कैसा 0.016 डिवाइड बाय 16, इसको हटाओ, 10 की पावर माइनस के 3 लिख दो, ये कैंसिल हो गया, बात खत्म, मोल आ गए। मैंने कहा ठीक है भाई। अब मुझे एक बात बताओ, इतने मोल आए किसके? मीथेन के। आप मुझे एक बात बताओ कि मीथेन के अंदर टोटल नंबर ऑफ एटम कितने होंगे? अगर मैं एक मीथेन लूं, एक मीथेन मॉलिक्यूल लूं, तो आप कहोगे सर एक मीथेन के अंदर टोटल 5 एटम थे, यानी एक मोल मीथेन के अंदर कितने मोल एटम होंगे? तो आप कहोगे सर इसके अंदर 5 मोल होंगे एटम्स के। तो जरा देखो मैंने क्या काम किया, मैंने सिंपली एक रिलेशन बनाया कि 1 मोल, जो कि मैंने आपको सिखाया कि ये तो चलना ही चलना है, 1 mole of methane C H four contain 5 mole of atom. सारे एटम्स की बात कर रहा है, कोई एक आध की बात नहीं कर रहा है कि इसने हाइड्रोजन अलग से बोला हो, इसने कार्बन अलग से बोला हो, एटम्स के बारे में बात करी, हमने लिख दिया। आप मुझे बताओ कि मीथेन के एक्चुअल मोल कितने थे? आप कहोगे सर 10 की पावर माइनस थ्री। चलो भाई इसको लिख देते हैं कि 10 की पावर माइनस थ्री तो ये तभी बन पाएगा जब मल्टीप्लाई हम लेफ्ट हैंड साइड में 10 की पावर माइनस थ्री से करेंगे। लेकिन रूल तो ये भी कहता है Mathematics का कि जितने से मल्टीप्लाई लेफ्ट से करोगे उतने से ही राइट में भी करना पड़ेगा भाई। तो मैंने क्या काम किया, देखो 10 की पावर माइनस थ्री इंटू में 1 mole of methane contain 5 into में 10 की पावर माइनस के 3 मोल ऑफ एटम्स, ऐसे लिख लिया भाई मैंने। मेरे पास मोल आ गए एटम्स के, मुझे नंबर ऑफ पार्टिकल निकालना है बेटा, तो क्या करूंगा जरा देख तो लो यार, बता दो तो थोड़ा क्या करना चाहिए कि सर मोल में और नंबर ऑफ पार्टिकल में एक रिलेशन है। क्या है वो? कि मोल बराबर नंबर ऑफ पार्टिकल अपॉन में एवोगैड्रो कांस्टेंट। आप निकालना चाहते हो नंबर ऑफ पार्टिकल तो हो जाएंगे मोल इंटू में एन ए। मोल हम ऑलरेडी निकाल चुके हैं सर, 5 इंटू में 10 की पावर माइनस के 3, और एन ए की वैल्यू कितनी होगी, 6 इंटू में 10 की पावर 23। ऑलमोस्ट मैंने ऑलमोस्ट वाली लिख दी है। तो जरा देखो 5 6 जा कितने होंगे आपको सर 30 <laughs> 30 लिख दिया मैंने 30, लेकिन ये 10 की पावर माइनस के 3 और ये 10 की पावर 23, तो कितना हो जाएगा 10 की पावर 20। इसको मैं कैसे लिखूंगा, 3.0 इंटू 10 की पावर 21 लिख सकता हूं। तो आप कहोगे सर बिल्कुल लिख सकते हो। अच्छा ओहो ठीक है, ठीक है, ये हमने जो है बेटा आंसर जो निकाला है ना, ये नंबर ऑफ पार्टिकल में है, ऑप्शन में हमें एनए की फॉर्म में ही दे रखा है। देखो एनए की फॉर्म में ही दे रखा है हमें, तो आप लोग कहां तक करेंगे भाई इस क्वेश्चन को? इस क्वेश्चन को आप लोग करेंगे, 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 कैसे करेंगे? बाबा रे बाबा, ओहो, हमें ऑप्शन थोड़ा सा चेंज करना पड़ेगा, कर लेते हैं, कर लेते हैं, थोड़ा सा चेंज करना पड़ेगा बस। ओहो, नंबर ऑफ पार्टिकल की फॉर्म में अगर आप देखोगे तो आप लिखेंगे 0.05, ठीक है भाई। ये हमारे पास क्या लिखा जाएगा, इधर, इधर देखो, इधर 0.005 इंटू टेन की पावर, सॉरी इसको हम as it is N A लिख देते हैं भाई, इसकी जगह पे ना मैंने as it is N A लिख दिया बेटा। तो 0.005 देखो कौन से ऑप्शन में है, ऑप्शन नंबर बी में होना चाहिए था। तो सूत्रों के हवाले से जो हमारे ऑपरेटर महोदय हैं उनसे थोड़ा सा एरर हो गया है नालायक को, तो आप घबराइएगा नहीं, यहां पर इसको थोड़ा सा ठीक कर लेंगे। क्या लिखेंगे, जीरो पॉइंट, अरे क्या हो गया ये, इधर देखो, इधर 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 zero point zero zero five N A ऐसे लिख लीजिएगा। लिखा गया? हाँ, नहीं नहीं, हाँ ठीक है। और इसको लिखना zero point five zero two three, जो मन करे वो एन ए कर लेना, क्योंकि वो तो आंसर आएगा ही नहीं। <laughs> तो करेक्ट आंसर जो आएगा वो करेक्ट आंसर होगा बेटा जी आपके पास ऑप्शन नंबर बी, इसी को आप टिक करेंगे, ठीक है। तो थोड़ा सा एरर था, बहुत छोटा सा एरर था, इसको आप कर लेंगे। ओके, चलो भाई आगे बढ़ते हैं। आगे हमारे पास क्या दिया है, आगे हमारे पास कुछ ऐसे क्वेश्चन हैं जो आपको विविध रूप के मॉड्यूल्स में मिल जाएंगे या कहीं पर आपको किसी बुक में मिल जाएंगे कि किसी भी स्पीसीज के अंदर कई बार इलेक्ट्रॉन्स की कैलकुलेशन भी की जाती है या फिर उनके अंदर प्रोटॉन्स की संख्या मतलब कैलकुलेशन की जाती है। इनको हम इनको इन टाइप के क्वेश्चन को कैसे करें, तो जरा देखो, इधर देखो क्या है, calculate the number of electrons in 28 gram of nitrogen. सबसे बड़ी चीज क्या है ना, आपको किसी भी स्पीसीज को घूम फिर के पहले मोल में कन्वर्ट करना है। अगर तुम मोल में कन्वर्ट कर लिए फिर सारा काम बन जाएगा। जरा देखो कैसे, इधर देखो कैसे। मुझे एक बात का पता है कि अगर मैं मोल कैलकुलेट करना चाहूं, क्या करना चाहूं भाई, मोल कैलकुलेट करना चाहूं किसके, नाइट्रोजन के, तो मुझे पता है कि वेट ऑफ, बहुत छोटा हो गया, हाँ, कि वेट ऑफ N2 दे रखा है 28 gram, molar mass of N2 लगभग धरती पर सभी प्राणी जानते हैं जो इस क्लास को देख रहे होंगे उनको पता है कि 28 ग्राम पर मोल है, ठीक है। मुझे क्या करना है, पहले मोल निकालना है। मोल का फॉर्मूला क्या होगा, गिवन मास अपॉन में मोलर मास। समझना मेरी बात को, कैसे क्वेश्चन करोगे। तो यहां पर मैंने लिखा भाई 28 डिवाइड बाय 28 इक्वल्स टू कितना आ गया, 1 मोल आ गया ना। अच्छा एन एटम है, I am very sorry, I am very sorry बेटा, वेट ऑफ एन दे रखा है 28 ग्राम, और एटॉमिक मास लेंगे क्योंकि वो तो एटम है, वो होता है हमारे पास 14, ठीक है भाई। और मोल हम कैलकुलेट करेंगे given mass by atomic mass से, तो वो 28 डिवाइड बाय 14 इक्वल्स टू कितना आएगा, 2 मोल आ गए हमारे पास नाइट्रोजन के। आप मुझे एक बात बताओ, अगर तुम्हें थोड़ी सी भी टेंथ क्लास पढ़ी होगी और उस टेंथ क्लास को पढ़ने के बाद आपको थोड़ी सी भी शर्म आई होगी अपने ऊपर कि ये आंसर हम दे सकते हैं, तो आप लोगों को क्या करना है जरा देखो। आप मुझे बस ये बताओ नाइट्रोजन का एटॉमिक नंबर कितना होता है, बस इतना क्वेश्चन बताओ। तुम तुम कहोगे सर नाइट्रोजन का एटॉमिक नंबर तो हमें याद है 7 होता है, और आपको यह भी पता होगा कि एटॉमिक नंबर बराबर होता है नंबर ऑफ प्रोटॉन बराबर नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन के, हाँ या ना? आप कहोगे यस सर सही बात है, इलेक्ट्रॉन भी इतने ही होंगे। तो यह भी एक तरह का रिलेशन ही है कि एक नाइट्रोजन के अंदर, एक नाइट्रोजन एटम के अंदर क्या है, 7 इलेक्ट्रॉन है। इलेक्ट्रॉन क्या है? पार्टिकल। एटम क्या है? पार्टिकल। रिलेशन किसका बन रहा है? पार्टिकल टू पार्टिकल। और पार्टिकल किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है? मोल के। किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है? मोल के। कुछ समझ में आया मैं क्या बोल रहा हूं? एक नाइट्रोजन एटम पार्टिकल है, उसके अंदर 7 इलेक्ट्रॉन है, वो भी पार्टिकल है। पार्टिकल पार्टिकल में रिलेशन में समझ में आ गया कि एक नाइट्रोजन एटम के अंदर 7 इलेक्ट्रॉन होंगे, और क्योंकि particle is already directly proportional to number of moles, तो क्या मैं ये कह सकता हूं कि एक मोल नाइट्रोजन के अंदर 7 मोल इलेक्ट्रॉन होंगे? आप कहोगे सर बिल्कुल कह सकते हो आप, आपको किसने रोका है, हम सुन रहे हैं, आप करिए, तो मैं कर रहा हूं, चुपचाप देखो क्या लिखा मैंने कि 7, ऐसे लिखा, सॉरी, 1 मोल ऑफ नाइट्रोजन कंटेन, इसका मतलब कंटेन, ठीक है, मतलब है, तो हम लिखेंगे क्या भाई, 7 mole of electron, 7 mole of electrons, ऐसे मैं लिख रहा हूं भाई। दूसरा देखो, दूसरा मेरे पास क्या भाई कि भाई अगर मेरे पास 1 मोल इतना नाइट्रोजन के, मेरे पास एक्चुअल में कितने मोल थे नाइट्रोजन के, 2 मोल, तो मुझे इस 1 को 2 कैसे बनाऊंगा, जब मैं 2 से मल्टीप्लाई करूंगा लेफ्ट हैंड साइड में, राइट। और मेरे पास पता है कि Mathematics रूल यह भी है कि मुझे उतनी मल्टीप्लाई राइट हैंड साइड में भी करनी पड़ेगी, भाई क्या करूं, तो मैंने करी, मैं लिखी 2 इंटू में 1 मोल ऑफ नाइट्रोजन एटम्स जितने भी हैं ये, ये 7 इंटू में 2 मोल ऑफ इलेक्ट्रॉन रखते हैं। इतने मोल हमारे पास किसके आ गए, इलेक्ट्रॉन के, और इनको हमें नंबर ऑफ पार्टिकल में कन्वर्ट करना है फिर से। तो आपको याद होगा, इधर देखो मेरे नालायक बच्चों, मुझे पता है कि मेरे पास मोल है, मुझे नंबर ऑफ पार्टिकल कैलकुलेट करने हैं, तो मेरे पास पता है ना एक फॉर्मूला, वी नो दैट, क्या था वो, आप कहोगे नंबर ऑफ पार्टिकल बराबर मोल इंटू में एन ए, मोल किसके बराबर होगा, आप कहोगे सर मोल आया हमारे पास इलेक्ट्रॉन के 14, तो यहां पर आप 14 पुट करेंगे और एन ए की वैल्यू रखो या ना रखो वो तो आप ऑप्शन से मैच कर लोगे। तो मैंने कहा 14 इंटू में एन ए, इतने इलेक्ट्रॉन पाए गए।
बात समझ में आई? इतने इलेक्ट्रॉन पाए गए। तो I hope आप लोगों को यह क्वेश्चन समझ में आया होगा कि एटॉमिसिटी से रिलेटेड इतने क्वेश्चन है, इतने क्वेश्चन है, लेकिन अगर आपने इसको बिल्कुल बेसिक से करना शुरू कर दिया, इस लेक्चर में पढ़ाया गया हर क्वेश्चन भी प्रैक्टिस करने लग गए आप मेरे साथ साथ या मेरे बाद, तब आपका ये कॉन्सेप्ट अपने आप बिल्डअप हो जाएगा और पूरा मोल कॉन्सेप्ट सुधर जाएगा, नहीं या पार लग जाएँगी। ठीक है भाई, चलो चलो आगे बढ़ो भाई, आगे बढ़ते हैं। अब हम बात करेंगे calculate the sum of neutron in 32 gram of oxygen atom and protons in 14 gram of nitrogen. अलग अलग चीज है, देखो ध्यान से क्या बोला है कि अगर मैं ऑक्सीजन एटम की बात करता हूँ तो उसका ग्राम दे रखा है 32, उसके अंदर आपको न्यूट्रॉन निकालने हैं और प्रोटॉन निकालने किसके अंदर, नाइट्रोजन के अंदर। थोड़ा सा मैंने डिफिकल्ट करा है क्वेश्चन, लेकिन कॉन्सेप्ट बिल्कुल भी डिफिकल्ट नहीं है, ट्रस्ट मी। कैसे करेंगे जरा देखो। पहला पॉइंट क्या होगा, मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ बेटा जी फोर ऑक्सीजन एटम, एटम्स के लिए आप मुझे बताओ कितने ग्राम दे रखा है उनका वेट। आप कहोगे सर वेट दे रखा है 32 ग्राम, राइट। एटॉमिक मास कितना होता है ऑक्सीजन का, आप कहोगे सर 16 ग्राम पर मोल। यहाँ से आप क्या निकालोगे, सबसे पहला काम क्या होगा, घूम फिर के आपको मोल ही निकालने पड़ेंगे। तो आप लोग जानते हो कि भाई मोल का फॉर्मूला क्या होगा, गिवन मास अपॉन में atomic mass 32 divide by 16 equals to 2 mole आ गए, राइट और रॉन्ग? आपको सर बात समझ में आ गई। अब मैं आपको टेंथ क्लास का थोड़ा सा माइंड लगवाऊँगा और कहूँगा कि बताओ ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर कितना है। आप कहोगे सर ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर 8 होता है, ठीक है। क्या आप लोग जानते हैं कि एटॉमिक नंबर बराबर होता है नंबर ऑफ प्रोटॉन और नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन के, राइट और रॉन्ग? तो आपको कि सर ये भी हम जानते हैं, मैंने ठीक है। और आपको यह भी पता हो कि ऑक्सीजन का जो एटॉमिक मास है वो 16 है और एटॉमिक मास बराबर होता है पी प्लस एन, ऐसा मैंने लास्ट वाले लेक्चर में भी करवाया था। आप कहोगे सर बिल्कुल सही। और आप लोग देख भी लो, यहाँ पर हमने ए यूज किया है 16, तो मुझे पता है कि एटॉमिक मास कितना है बेटा जी ऑक्सीजन का 16, प्रोटॉन उसके अंदर कितने होंगे उसके एटॉमिक नंबर के बराबर यानी 8, तो न्यूट्रॉन कितने आए जल्दी से बताइए। आप कहोगे सर 8 न्यूट्रॉन होते हैं एक ऑक्सीजन के अंदर, एक ऑक्सीजन के अंदर 8 न्यूट्रॉन होते हैं। अब प्लीज समझिएगा ऑक्सीजन क्या है, 8 ऑक्सीजन का मतलब क्या है, पार्टिकल। उसके अंदर जो न्यूट्रॉन है वो भी क्या है, पार्टिकल। पार्टिकल का पार्टिकल का रिलेशन क्या कहलाता है कि एक ऑक्सीजन एटम के अंदर 8 इलेक्ट्रॉन, 8 न्यूट्रॉन है। इसका मतलब कि एक मोल ऑक्सीजन एटम्स के अंदर 8 मोल्स ऑफ न्यूट्रॉन्स होंगे, क्योंकि number of particle is directly proportional to number of moles. तो यहाँ से क्या रिलेशन बनाओगे आप कहोगे सर क्या से, जरा देखो यह बनाना है रिलेशन कि 1 mole of oxygen atoms, oxygen atoms has 8 neutrons, 8 moles of neutrons, right. इतना हो गया भाई। अब आप मुझे एक बात बताओ, वन मोल के लिए इतना हो गया, कितने मोल थे मेरे पास ऑक्सीजन एटम के? आप कहोगे टू मोल, तो रिलेशन क्या बनेगा कि two mole of oxygen atoms, of oxygen atoms equal to eight into में टू मोल ऑफ न्यूट्रॉन्स। तो यहां से मेरे पास क्या हुआ, मोल आ गए न्यूट्रॉन के, क्या आ गए? मोल। अब मुझे नंबर ऑफ मोल्स को किसमें कन्वर्ट करना है? नंबर ऑफ पार्टिकल्स में। फिर से हमारे पास खतरनाक फॉर्मूला कौन सा है जो कभी याद नहीं होता, वो बड़ा सिंपल सा है नालायक ओ, इधर देखो, नंबर ऑफ पार्टिकल बराबर होते हैं मोल इनटू में एनए, यानी नंबर ऑफ, अगर मैं न्यूट्रॉन निकालना चाहूं तो वो आएंगे मोल कितने थे न्यूट्रॉन के, 16, और एनए मैंने एज इट इज छोड़ दिया, तो टोटल न्यूट्रॉन मेरे पास हो गए बेटा जी 16। अब इसने क्या कहा कि 14 ग्राम के अंदर, 14 ग्राम नाइट्रोजन के अंदर आप प्रोटॉन भी कैलकुलेट करिए और उनको इनके साथ जोड़िए, फिर बताइए आंसर कितना होगा। तो चलो देखो भाई, मैंने क्या काम करा, अब मैंने लिया है 14 ग्राम ऑफ नाइट्रोजन। नाइट्रोजन का एटॉमिक नंबर कितना है? आप कहोगे सर 7, ठीक है। और हम लोग ये भी जानते हैं कि atomic number number of proton के बराबर भी होता है। रिलेशन क्या समझ में आया कि एक नाइट्रोजन एटम के अंदर 7 प्रोटॉन होते हैं, इसका मतलब क्या होगा कि भाई one mole, one mole of nitrogen atoms contain, one mole of nitrogen atom contains 7 moles of proton. ये बात ध्यान रखनी है, ये तो रिलेशन है जिसके हिसाब से हमें आगे रिएक्शन को बढ़ाना है। अब पहले हम ये देख लें कि नाइट्रोजन के मोल कितने हैं हमारे पास। आप देखोगे कि जो वेट ऑफ नाइट्रोजन है वो 14 ग्राम है, एटॉमिक मास ऑफ नाइट्रोजन जो है वो 14 ग्राम पर मोल होता है। आप यहां से निकालोगे मोल बराबर क्या, given mass by atomic mass, यानी 14 बाय 14 इक्वल्स टू 1, यानी एक ही मोल है, एक ही मोल का रिलेशन है। और हम लोग जानते हैं कि प्रोटॉन के मोल भी हमारे पास 7 आ चुके हैं। तो अब हम क्या करेंगे, बोलो बोलो। आप कहोगे सर कुछ भी मत करो, आप सिंपल वो वाला फॉर्मूला यूज कर लो ना जिसमें आप लिखते हो बड़ी जल्दी से, we know that, we know that क्या कि सर मोल बराबर होता है नंबर ऑफ पार्टिकल अपॉन में एन ए, क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे एन बराबर आएगा मोल इनटू में एन ए। मोल हमारे पास कितने थे 7, और एन ए हमने एज इट इज रख दिया। तो अगर मैं यहां पर लास्ट में एक बात कहूं आप लोगों से, यहां पर मैं आप लोगों से एक बात कहूं भाई, मैं आप लोगों से एक बात कहूं इधर देखो, अगर मैं यहां पर प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन यानी प्रोटॉन ऑफ, सॉरी अलग अलग है, neutron of oxygen and proton of, uh, nitrogen को मैं ऐड करता हूं तो मेरे पास कितने आए, neutron sorry number of protons of कितने आ जाएंगे बेटा जी इसके नाइट्रोजन के अंदर, तो आपको हो गए सर सेवन एन ए आए हैं, सेवन एन ए और प्लस और प्रोटॉन इन ऑक्सीजन कितने आए थे मेरे पास सिक्सटीन एन ए, तो ये कितने हो जाएंगे भाई सिक्सटीन एन ए। अब जैसे आप इनको ऐड करोगे तो कितना आएगा, सिक्सटीन और सेवन में जोड़ोगे तो कितना आएगा, आप कहोगे सर ट्वेंटी थ्री एन ए आएगा। अगर ऑप्शन में एन ए की फॉर्म में दिया होगा तो यहां पर छोड़ देना, और नहीं दिया होगा तो एन ए की वैल्यू रख देना, वो तो आपको पता ही है six point zero two into ten की पावर ट्वेंटी थ्री, तो आप वैल्यू पुट करोगे तो आंसर आ ही जाएगा। ठीक है भाई, तो जल्दी से नोट करिए इसको, फुल स्पीड के साथ नोट करिए और समझिए कि ये क्वेश्चंस में क्या चल रहा है। ठीक है, चलो यहां तक करो। ओके, आई होप आप लोगों ने आज के लेक्चर में मोल कॉन्सेप्ट के बहुत सारे क्वेश्चन करे होंगे। मोल कॉन्सेप्ट के क्वेश्चन करते करते आपको समझ में भी आया होगा कि कैसे कैसे आपको ये इजी इजी टॉपिक जो है करने हैं, और हमने कुछ पीवाईक्यू भी देखे। तो प्लीज ध्यान रखना है आपको एक बात का, अभी मोल कॉन्सेप्ट खत्म नहीं हुआ है, इसका और एक लेवल आगे बचा हुआ है, वो मैं करवाऊंगा। और उसके बाद इस मोल को आपको पता भी नहीं लगेगा कि कब इजी इजी से कब हम बहुत अच्छे वाला पढ़ रहे हैं। आपको टफ नहीं लगेगा, ये मेरी गारंटी है। लेकिन मैं आपको आईआईटी जेईई के साथ आईआईटी एडवांस के क्वेश्चन भी करवाऊंगा, ट्रस्ट मी। ठीक है भाई, तो अच्छे से पढ़ाई करते रहें, ध्यान से पढ़िए। ऑल द वेरी बेस्ट। जय हिंद, जय भारत।